हेलो बच्चों, सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आशा करता हूं आप सब लोग बहुत बढ़िया हैं और जैसे जैसे NEET 2023 नजदीक आ रहा है, तैयारी आप लोग और रिवीजन आप लोग बहुत बढ़िया तरीके से कर रहे हैं। तो आज थर्सडे है, गुरुवार है और वन शॉट का दिन है। तो आज का जो वन शॉट है वो आपने देख ही लिया होगा थंबनेल पर, वो पादप जगत या Plant Kingdom का है। तो आज हम लोग पादप जगत या Plant Kingdom का वन शॉट करने जा रहे हैं। लास्ट बार आपको याद होगा बच्चों, लास्ट वन शॉट हमने जैविक वर्गीकरण का किया था। उसमें हम लोगों ने मोनेरा पढ़ लिया था, प्रोटिस्टा पढ़ लिया था, कवक भी पढ़ लिया था। बिल्कुल विषाणु जो थे, वायरॉइड, जो विषाणु, वायरॉइड्स और प्रायॉन्स थे, वो हम लोग देख लेंगे। छोटा सा टॉपिक है, वो साथ में हम देख ही लेंगे। तो आज हम लोग बात किसकी करने वाले हैं भाई? आज हम मुख्य रूप से बात करने वाले हैं पादप जगत की। तो आज का जो टॉपिक है हमारे पास वो है Plant Kingdom या पादप जगत। और आज के इस वन शॉट सेशन में, आज के इस वन शॉट सेशन में हम लोग ये पादप जगत पूरा कंप्लीट करेंगे। याद रखना, एनसीईआरटी खोल के बैठ जाना, साथ में एनसीईआरटी के सारे पॉइंट्स कवर करवाऊंगा, पूरा फ्लो चार्ट इस चैप्टर का बनवाऊंगा और पूरा का पूरा चैप्टर आज हम तैयार कर लेंगे भाई। ठीक है, तो सबको बहुत बहुत वेलकम भाई। हर्षिता जी, इसी की बात हमने की बेटा, वायरस, वायरॉइड्स और प्रायॉन्स बेटा छोटा सा टॉपिक है, 10-15 मिनट लगेंगे, वो बता भी दूंगा बेटा अपन वन शॉट में कभी भी। बट इतना तो मेरा बच्चों अगर आपने देखा होगा तो आप कर ही पाओगे। प्रायॉन्स के बारे में तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि प्रायॉन्स जो है वो प्रोटीन से बने हुए संक्रामक जीव होते हैं, प्रोटीन से बने हुए इंफेक्शियस एजेंट्स होते हैं, उसमें न्यूक्लिक अम्ल नहीं होता, केवल प्रोटीन्स होते हैं और वो पादपों में, जानवरों में, इंसानों में रोग उत्पन्न करते हैं। मैड काउ डिजीज होता है, स्क्रेपी डिजीज होता है, कुरु डिजीज होता है, ये प्रायॉन्स उत्पन्न करते हैं। ठीक है, वायरॉइड्स के बारे में भी एक पैराग्राफ है एनसीईआरटी में भाई। वायरॉइड्स के बारे में आपको इतना याद रखना है कि 1971 में, 1971 में टीओ डाइनर जो साइंटिस्ट थे, उन्होंने वायरॉइड्स की खोज की थी। और वायरॉइड्स जो हैं वो वायरसेस से भी छोटे होते हैं। वायरसेस से भी छोटे इसलिए होते हैं क्योंकि उनमें प्रोटीन आवरण, कैप्सिड जो होता है, प्रोटीन कवरिंग, वो नहीं होती, केवल सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है। ये आरएनए वायरसेस होते हैं वायरॉइड्स, जिनमें प्रोटीन आवरण या कैप्सिड नहीं पाया जाता। ये वायरसेस से भी छोटे होते हैं, इनका आरएनए भी या आरएनए का भार या मॉलिक्यूलर वेट भी वायरसेस से छोटा होता है, कम होता है। और ये plants में, पादपों में एक रोग उत्पन्न करते हैं, पटेटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज। ये वायरॉइड्स की बात है बेटा। तो आप देख लो, इतना तो आप रिवाइज कर ही सकते थे और ये मैंने आपको बता भी दिया है।
ठीक है भाई, तो पादप जगत सब तैयार है, Plant Kingdom आज हम पढ़ेंगे और Plant Kingdom में बेसिकली आज हम किस किस की बात करने वाले हैं, algae पढ़ेंगे भाई, algae के बाद ब्रायोफाइटा पढ़ेंगे, ब्रायोफाइटा के बाद टेरिडोफाइटा पढ़ेंगे, टेरिडोफाइटा के बाद हम जिम्नोस्पर्म्स पढ़ेंगे। वैसे पादपों में हमारे पास आवृत बीजी या एंजियोस्पर्म्स भी आता है बच्चों, लेकिन एंजियोस्पर्म आज के लेक्चर में नहीं होगा। एंजियोस्पर्म्स आज के लेक्चर में नहीं होगा क्योंकि एंजियोस्पर्म्स अलग से एक टॉपिक है जिसको मैं NCERT page by page series में करवा चुका हूं। तो इसी चैनल पर अगर आपने वो प्लेलिस्ट देखी होगी तो प्लेलिस्ट में मैंने लैंगिक पादपों में जो जनन है, पुष्पीय पादपों में जनन है, वो एंजियोस्पर्म्स उसमें मैंने करा दिया था। तो आज का ये जो चैप्टर है Plant Kingdom, उसमें algae, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स हम पढ़ेंगे। एनसीईआरटी का हर एक पॉइंट क्लियर करवा दूंगा और इस सेशन के बाद आप मान के चलना दो से तीन सवाल अगर NEET में आएंगे, इससे अगर दो से तीन सवाल आपके NEET में आएंगे तो इस वन शॉट में आपका वो सारा सिस्टम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो जरा एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दो, सब लोग तैयार हो, थम्स अप दे दो एक बार, तो हम चैप्टर चालू करते हैं। एमबीबीएस स्टूडेंट जी ने लिखा है सर आपसे पढ़ने से मेरे बायो में पूरे नंबर आ रहे हैं। अरे बहुत बढ़िया बेटा, इसमें तो इसमें तो यार तारीफ के लायक आप हो, आप मेहनत कर रहे हो, आप बढ़िया कर रहे हो और अच्छे नंबर भी ला रहे हो। तो ऐसे क्या करो, अपना हाथ लो, पीछे डालो और पीठ को थपथपाओ, बहुत बढ़िया। अरे महेंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद भाई। <coughs> अरे सुभाष जी बहुत बहुत धन्यवाद भाई सबको। ठीक है, चलो भाई बढ़िया, आ जाओ शुरुआत करते हैं। अब देखो भाई पादप जगत है, पादप जगत के पहले पेज में आपके पास वर्गीकरण की बात कर रखी है, प्राकृतिक, कृत्रिम और फाइलोजेनेटिक। तो वो तो हम आगे देखेंगे वर्गीकरण की बात। अब हम पादप जगत में, Plant Kingdom में हम सबसे पहले किसकी बात करने वाले हैं, शैवाल की या algae की। देखो बच्चों 360 डिग्री एनसीईआरटी तैयार हो जाएगी बढ़िया तरीके से। तो अब आपके पास हम algae की बात कर रहे हैं, algae की बात यानी शैवाल की बात हो रही है। पीडब्ल्यू और उत्कर्ष एक हो गए। अरे बिल्कुल हो गए यार, दोनों पीडब्ल्यू और उत्कर्ष बिल्कुल हो गए। पीडब्ल्यू का विद्यापीठ का offline centre powered by UTKARSH classes है, जो जोधपुर में जिसकी क्लासेस चल रही हैं। बिल्कुल भाई, अब टी शर्ट तो किसी का भी पहनो यार, दिल में दोनों है, है ना भाई स्टार। टी शर्ट से क्या फर्क पड़ता है यार, कभी उत्कर्ष का पहन लो, कभी पीडब्ल्यू का पहन लो, कभी को-, कोई और दूसरे रंग का टी शर्ट पहन लो। टी शर्ट में इंपॉर्टेंट नहीं है यार, दिल में इंपॉर्टेंट है चीजें, और उससे महत्वपूर्ण है आप लोग। महत्वपूर्ण आप लोग इसलिए हो क्योंकि मेहनत करते रहो, ईमानदारी से करते रहो, बढ़िया कंटेंट मिलता रहेगा और तैयारी बढ़िया तरीके से होते रहेंगे। चलो अब सुनो, फ्लो चार्ट से बताऊंगा हर एक पॉइंट, एनसीईआरटी में एक एक पॉइंट अंडरलाइन करते रहना, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी।
चलो अब एक सवाल है मेरा, algae चालू करने से पहले पहला ही सवाल पूछ रहा हूं। विटेकर की बात हमने की थी, आर एच विटेकर जो है, आर एच विटेकर ने पांच जगत वर्गीकरण की बात की थी और आर एच विटेकर ने जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दी थी, उस फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के बेसिस पर, पांच जगत वर्गीकरण के आधार पर मुझे आप बताओ algae या शैवाल को कितने किंगडम में जगह दी गई है? चलो बताओ, algae या शैवाल की बात हो रही है, algae या शैवाल के बारे में आप मुझे बताओ कि पांच जगत वर्गीकरण आर एच विटेकर ने जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था, उसके आधार पर algae या शैवाल को कितने जगत में, कितने किंगडम में स्थान दिया गया है? बता दो जरा, बताओ भाई, कितने किंगडम में कितने जगह दे रखी है जगह? महेश जी का जवाब आया है, राजू जी का जवाब आया है, श्रवण जी का आया है, विशाल जी का आया है। अरे तेरी बहुत तेजी से निकल रहे हैं। देखो एक चीज तो मुझे बहुत खुशी मिलती है कि आप लोग जब यहां पे पढ़ने आते हो, रिवाइज करने आते हो ना, तो रिवीजन बढ़िया करके आते हो। कितने सही जवाब, बहुत रेयर ऐसा होता है कि गलत जवाब दिया जाए। बहुत बढ़िया भाई, तीन, बिल्कुल सही, तीन जगत। कैसे? मोनेरा में, मोनेरा के अंदर नील हरित शैवाल यानी ब्लू ग्रीन algae है, बिल्कुल सही। प्रोटिस्टा के अंदर, प्रोटिस्टा के अंदर यूनिसेल्युलर algae यानी एक कोशिकीय शैवाल है, बिल्कुल सही। और आज हम पादप जगत पढ़ने वाले हैं, Plant Kingdom, उसमें ग्रीन, ब्राउन और रेड algae है। अरे बहुत बढ़िया भाई, तो पांच जगत वर्गीकरण के आधार पर शैवाल या algae को तीन जगत में स्थान दिया गया है। बढ़िया, अब आ जाओ, क्योंकि हम Plant Kingdom की बात कर रहे हैं, algae में पहला लक्षण आपको ध्यान में रखना है आवास। ठीक है, सारे पॉइंट एनसीईआरटी के होंगे, एनसीईआरटी को अंडरलाइन भी करते रहना और या तो ये फ्लो चार्ट बना रहना या स्क्रीनशॉट ले लेना, काम ही आएगा। अब आवास में आपको ध्यान में रखना है अधिकांश जलीय होते हैं भाई। जब हम शैवाल की बात करते हैं तो अधिकांश जलीय है, मतलब मोस्टली एक्वेटिक होते हैं। अब मोस्टली एक्वेटिक एनसीईआरटी में भी लिखा हुआ है, मोस्टली क्यों? क्योंकि कुछ बस मृदा में हो सकते हैं, कुछ algae, कुछ algae किसी प्लांट के ऊपर या कोई algae किसी कवक के साथ या कोई algae किसी जानवर के ऊपर भी रह सकता है, ठीक है। लेकिन ज्यादातर algae, ज्यादातर शैवाल जो हैं वो एक्वेटिक होते हैं और जलीय होते हैं, और किसमें मिलेंगे आपको? शुद्ध और लवणीय जल में, फ्रेश वाटर में और मराइन वाटर दोनों में मिलेंगे। तो ये पहला लक्षण आपको आवास का याद रखना है। दूसरा, algae को हम कहते हैं थैलोफाइटा।
algae को क्या कहेंगे बच्चों? थैलोफाइटा। थैलोफाइटा का मतलब क्या है? थैलोफाइटा का मतलब यह है कि इनकी जो मुख्य काय है, इनकी जो मेन प्लांट बॉडी होती है वो थैलस है। अब थैलस का मतलब आप समझ गए होंगे। थैलस का मतलब है कि इनकी जो मेन बॉडी है ये प्लांट जैसी नहीं दिखती। किसी शैवाल में आपने देखा है किसी algae में कि तने हैं, जड़ हैं, पत्तियाँ हैं? नहीं है। तो इनका जो मुख्य काय है, इनकी जो मेन प्लांट बॉडी है वो रूट, स्टेम और लीव्स में विभेदित, डिफरेंशिएटेड नहीं होती। तो मुख्य काय थैलस का मतलब है तने, जड़ और पत्ती में विभेदित या डिफरेंशिएटेड नहीं है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं? थैलस। अरे विशाल जी बहुत बहुत धन्यवाद है। देखो जितना प्यार आप हमको दे रहे हो ना, उसको क्या करो, उस प्यार को प्रपोर्शनल कर दो ज्ञान से। तो प्यार आप देते रहो, ज्ञान मुझसे लेते रहो। तो love is directly proportional to knowledge. You give me love, I give you knowledge, ठीक है ना। तो ऐसा बढ़िया बार्टर सिस्टम होता था पहले जो लॉजिक पे काम करता था। तो बढ़िया तरीके से प्यार बुझा, लेकिन एक हाँ, इसमें ईमानदारी का तड़का जरूर लगा के रखना भाई। चलो अब नेक्स्ट चीज समझो, थैलोफाइटा हमने देख लिया। अब दूसरा पॉइंट, सारे के सारे algae स्वपोषी हैं, सारे के सारे algae ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, फोटोसिंथेटिक होते हैं, प्रकाश संश्लेषी होते हैं सारे के सारे प्रकाश संश्लेषी। अब प्रकाश संश्लेषी में वर्णक सब में क्लोरोफिल ए होगा। देखो क्लोरोफिल ए सारी शैवाल में होता है, सारी algae में। हाँ, किसी में ए और बी होगा, किसी में ए और सी होगा, किसी में ए और डी होगा, वो हम पढ़ेंगे, लेकिन सब में क्लोरोफिल ए होगा ही होगा और सब प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ऑक्सीजन मुक्त करेंगे, यानी ऑक्सीजन इवॉल्विंग होंगे। तो सारे के सारे algae जो हैं वो प्रकाश संश्लेषी हैं, फोटोसिंथेटिक हैं, क्लोरोफिल ए सब में मिलेगा, सब ऑक्सीजन करेंगे। अब नेक्स्ट चीज, ये तो बात हुई, फिर नेक्स्ट लक्षण, नेक्स्ट लक्षण बच्चों इनकी सेल वॉल याद रखना, इस पे सवाल आ रखा है NEET में बहुत बार, और इसका कोशिका भित्ति सेल वाले चैप्टर में अलग से दे रखी है। क्या दे रखी है भाई? देखो प्लांट में आएगा तो सेल्यूलोज तो होगा ही, सेल्यूलोज के साथ साथ इनकी कोशिका भित्ति या सेल वॉल में गैलेक्टेंस होंगे, मैनन्स होंगे, कैल्शियम कार्बोनेट और सिलिकॉन ऑक्साइड। फिर बता रहा हूँ एनसीईआरटी का हर एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। विशाल जी ने लिखा है you bacteria में नहीं होता बेटा। हाँ, you bacteria अलग चीज हो गई बेटा। You bacteria में भी जो प्रकाश संश्लेषी you bacteria है ना, उनमें बैक्टीरियो क्लोरोफिल होता है।
महेंद्र जी देखो, एग्जाम में अगर हल्का डर लग रहा है ना तो लगने दो, थोड़ा डर अच्छी चीज है। हमेशा कहता हूं, कोई एग्जाम दे रहे हो, किसी प्रतिस्पर्धा में पार्टिसिपेट कर रहे हो, स्टेज पे जाके बोल रहे हो, नई जॉब इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, हल्का डर जरूरी है, क्योंकि हल्का डर आदमी को फोकस्ड रखता है, कॉन्सेंट्रेटेड रखता है। बिल्कुल दिल फेंक हो, बिल्कुल बेफिक्रे हो ना, तो फिर उसमें मजा नहीं है। हल्का डर हर को लगता है, याद रखना। कोई भी आदमी जब पहली बार इंटरव्यू देने जाता है, पहले स्टेज पर बोलने जाता है, हर क्रिकेट बैट्समैन बैटिंग करने जाता है, बॉलर बॉलिंग करने जाता है, ठीक है, कोई आदमी अपने काम पे निकलता है, तो हल्का नर्वसनेस, हल्का डर सबको लगता है। और हल्का डर, हल्का नर्वसनेस जरूरी है। बहुत ज्यादा डर नहीं जरूरी है, क्योंकि बहुत ज्यादा डर फिर है वो पैनिक क्रिएट करता है और असमंजस की स्थिति पैदा करता है। लेकिन थोड़ा डर जो है वो लगना चाहिए, हर स्टूडेंट को लगता है, और उसी से आप ज्यादा फोकस रहते हो और ईमानदारी से मेहनत कर सकते हो। चलो, हल्का डर हमेशा होना चाहिए जीवन में, और ज्यादा डर होना चाहिए, ज्यादा डर होना चाहिए गलत काम करने से, झूठ बोलने से बहुत डर लगना चाहिए, बेईमानी करने से बहुत डर लगना चाहिए। तो बहुत डर जो है वो गलत काम करने से लगना चाहिए, बस ये याद रखना। चलो, तो ये आपके पास स्वपोषी सेल वॉल हमने देख लिया। अब, अब नेक्स्ट चीज क्या है भाई? अब algae में नेक्स्ट पॉइंट क्या है, ये है पर algae में आवास हमने देख लिया, थैलोफाइटा देख लिया, स्वपोषी देख लिया, सेल वॉल सबकी बात हमने कर ली। अब जब हम algae की बात करते हैं तो याद पे सुनना, इनमें भ्रूण नहीं बनता बच्चों, यानी एम्ब्रियो नहीं बनता, और एम्ब्रियो नहीं बनता इसलिए इसको कहते हैं एम्ब्रियोफाइटा। अब एनसीईआरटी में स्पष्ट रूप से तो ये नहीं दे रखा, लेकिन एनसीईआरटी में एक बात दे रखी है जिससे ये वाली बात साबित होती है। क्यों नहीं बनता? क्योंकि algae जो है बच्चों उसमें युग्मनज बनता है, जाइगोट। algae में जब निषेचन होगा, फर्टिलाइजेशन होगा, तो जाइगोट बनेगा, और ये जाइगोट तुरंत मियोसिस दर्शाता है। जाइगोट तुरंत मियोसिस दर्शाता है, इसीलिए भ्रूण नहीं बनेगा। तो algae जो है, algae में एम्ब्रियो नहीं बनता, क्योंकि एम्ब्रियो कब बनता है, भ्रूण कब बनता है? जब जाइगोट युग्मनज विकसित होता है। तो यहां पर शैवा algae के अंदर जो जाइगोट बनता है, जाइगोट बनते ही तुरंत मियोसिस दर्शाता है, और तुरंत मियोसिस उसमें होगा तो भ्रूण या एम्ब्रियो नहीं बनेगा। आ गई बात सबको समझ में, ये algae है। फिर नेक्स्ट लक्षण, algae में जनन याद रखना है, कायिक जनन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। कायिक जनन को हम किस नाम से जानते हैं भाई? वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन किसके द्वारा होता है? खंडन, या जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं फ्रैगमेंटेशन।
तो algae के अंदर जो कायिक जनन है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है, वो फ्रैगमेंटेशन के द्वारा होगा। फिर आपको ध्यान में रखना है जो अलैंगिक जनन है, जो अलैंगिक जनन यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन मुख्य रूप से बीजाणु या स्पोर्स के द्वारा होता है। इनमें अलैंगिक जनन यानी किसके द्वारा होगा? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्पोर्स के द्वारा। और मुख्य स्पोर्स एनसीईआरटी में दे रखे हैं जू स्पोर्स। जू स्पोर्स को हम हिंदी में चल बीजाणु कहते हैं। चल बीजाणु यानी गतिशील है, चल बीजाणु है यानी गतिशील है। तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन खंडन के द्वारा है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्पोर्स होंगे, स्पोर्स गतिशील होंगे, मोटाइल होंगे यानी जू स्पोर्स होंगे। लैंगिक जनन यहां पे जगह नहीं, आगे लूंगा। और एक और चीज याद रखनी है बच्चों, algae में असंवहनीय नॉन वैस्कुलर भी होते हैं। algae के अंदर जाइलम और फ्लोएम नहीं होते बच्चों, यानी जाइलम और फ्लोएम संवहनीय ऊतक नहीं होते, वैस्कुलर टिश्यूज नहीं होते। तो वैस्कुलर टिश्यूज नहीं होते, इसलिए शैवाल को हम असंवहनीय या नॉन वैस्कुलर भी कहते हैं। आ गई बात आपको समझ में? इतना सबको क्लियर है? अंकुश जी, स्वतंत्र जीवी अलग चीज होती है बेटा, और क्या कहते हैं, सहजीविता अलग होती है। सहजीविता मतलब किसी के साथ रहना और जिसके साथ रहना दोनों को फायदा होना, वो सहजीविता होती है। और अकेले रहना, अपनी मर्जी से किस हिसाब से रहना, वो स्वतंत्र जीवी होता है। अरे बागरा जी आपने बोल दिया बेटा एक ही कमेंट को यार पचास बार सौ बार, मैं हमेशा ये कहता हूं एक कमेंट को एक बार कर दिया करो, जब मैं आपसे बोलूं कमेंट करो तब मैं देख लिया करूंगा। एक कमेंट को आप सौ बार करोगे तो सोचो ना यार किसका नुकसान है, ये रिवीजन नहीं हो पाएगा आपका। आप सोचो आप यहाँ पे रिवीजन करने आए हो, वन शॉट रिवीजन मैं करवा रहा हूं और आप ऐसे लग गए मोबाइल पे, सर ये करा दो करा दो करा दो करा दो, तो कहां फोकस बनेगा यार। करा देंगे बेटा, मॉलिक्यूलर Biology का मैंने NCERT page by page series करवा दी है बेटा, उस प्लेलिस्ट में जाके देखना, मैंने करवा दिया है। तो अब जो ये पढ़ रहे हैं उस पर ध्यान दो यार। तो algae के ये सारे लक्षण ध्यान रखने हैं। अब नेक्स्ट आता है algae में लैंगिक जनन। अब बात तो शैवाल की हो रही है, बिल्कुल, अब शैवाल की बात हो रही है तो नेक्स्ट लक्षण आता है लैंगिक जनन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब लैंगिक जनन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आपको क्या-क्या बिंदु ध्यान में रखने हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तीन तरह का हो सकता है, समयुग्मी यानी जिसे कहते हैं आइसोगेमस, असमयुग्मी जिसे कहते हैं अनाइसोगेमस, और अंडयुग्मी जिसे कहते हैं ऊगेमस। इसकी बात मैंने आपको पहले भी बता दी थी।
इसमें आपको पहले भी बता दी थी, आइसोगेमस का मतलब होता है समयुग्मी, जिसका मतलब दोनों गेमीट्स, दोनों युग्मक, नर और मादा युग्मक, मेल और फीमेल गेमीट्स साइज में एक जैसे होंगे, शेप में एक जैसे होंगे, तो एक जैसे होंगे उसे क्या कहेंगे? आइसोगेमस। इसका उदाहरण याद रखना है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट उदाहरण है। एक तो है क्लमाइडोमोनास और एक है यूलोथ्रिक्स। ये दोनों जो होते हैं इनमें गतिशील युग्मक होंगे बच्चों, इनमें गैमीट्स कैसे होंगे? गतिशील। तो गतिशील युग्मक किसमें होंगे? क्लमाइडोमोनास और यूलोथ्रिक्स में। और दूसरा उदाहरण इसका स्पाइरोगायरा। कितनी बार आपने सवाल देखा होगा बच्चों नीट में, स्पाइरोगायरा में भी होते हैं लेकिन अगतिशील होते हैं, यानी नॉन मोटाइल। ये उदाहरण याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, कितनी बार सवाल आ रखा है। तो क्लमाइडोमोनास और यूलोथ्रिक्स, इसमें भी गैमीट्स एक जैसे होते हैं, युग्मक एक ही जैसे होते हैं, लेकिन इनमें युग्मक दोनों गतिशील होंगे। और स्पाइरोगायरा, स्पाइरोगायरा में भी युग्मक गैमीट्स होंगे एक जैसे, लेकिन अगतिशील या नॉन मोटाइल होते हैं। फिर अनाइसोगेमस में याद रखना है बच्चों, अनाइसोगेमस में क्लमाइडोमोनास की कुछ जातियां, तो क्लमाइडोमोनास की कुछ जातियां हैं वो आपके पास अंडयुग्मी होती हैं, और यूडोरिना, यूडोरिना होती है वो भी इसको अनाइसोगेमस में आएगी। और अंडयुग्मी, अंडयुग्मी में आपको हमेशा याद रखना है जो मेल गैमीट होता है, नर युग्मक होगा, वो छोटा और गतिशील होता है, और जो मादा युग्मक होती है, मे फीमेल गैमीट होती है, वो बड़ी और अगतिशील है, वो बड़ी और नॉन मोटाइल है। और इसका एग्जाम्पल है वॉल्वॉक्स और फ्यूकस। ये सारे इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सीधे सवाल बन सकता है, एनसीईआरटी में दे रखी है। हाँ बेटा, क्लमाइडोमोनास यूनिसेल्युलर होता है, क्लमाइडोमोनास एक कोशिकीय शैवाल है और इसलिए फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के बेसिस पर विटेकर ने इसको स्थान प्रोटिस्टा में दिया था। क्लोरेला, क्लमाइडोमोनास एक कोशिकीय हरी शैवाल होती हैं, लेकिन यूनिसेल्युलर यूकैरियोट होने के कारण पांच जगत वर्गीकरण में स्थान कहां दिया है? प्रोटिस्टा में। शेख बेटा भी मैंने बताया था नॉन एम्ब्रियोफाइटा इसलिए कहते हैं बेटा क्योंकि इसमें भ्रूण नहीं बन रहा, एम्ब्रियो नहीं बन रहा। एम्ब्रियो क्यों नहीं बन रहा? क्योंकि जो युग्मनज है, जाइगोट है, वो तुरंत मियोसिस कर देता है, तुरंत मियोसिस से वापस अगुणित बन जाता है आगे चलकर, तो कहां भ्रूण बनेगा भाई?
तो इतना सबकी क्लियर है बात, ये सारा algae के सामान्य लक्षण सबको क्लियर है कि नहीं बता दो। अब हम बात करेंगे algae का शैवाल का वर्गीकरण। तो शैवाल यानी algae तीन तरह के होते हैं बच्चों, ग्रीन, ब्राउन और रेड। तो इन तीनों algae का वर्गीकरण किस आधार पर किया जाता है? मुख्य रूप से प्रकाश संश्लेषी वर्णक या फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स। मुख्य रूप से प्रकाश संश्लेषी वर्णक या फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स के आधार पर वर्गीकरण करते हैं। उसके अलावा, उसके अलावा उनमें कौन सा संचित भोजन है, स्टोर्ड फूड कौन सा है, उसमें कौन सा किस तरह के फ्लैजिला हैं, उनकी सेल वॉल किस प्रकार की है, यह भी देखा जाता है। तो आपके पास, तो आपके पास अब हमारे नेक्स्ट चीज आपको ध्यान में रखनी है, तीन तरह की शैवाल हैं। ग्रीन algae है बच्चों, ग्रीन algae को कहते हैं Chlorophyceae. Brown algae, brown algae को कहते हैं फेओफाइसी, और रेड algae, लाल शैवाल को कहते हैं रोडोफाइसी। ये तीन आपके पास शैवाल हो गई भाई, बिल्कुल हो गई। अब यहां पर किस किस आधार पर, यहां पर फोटोसिंथेटिक वर्णक यानी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स, उसके बाद संचित भोजन यानी स्टोर्ड फूड कौन सा होगा, फिर आपके पास कोशिका भित्ति यानी सेल वॉल, फिर आपके पास फ्लेजिला, और फिर इनका आवास। इन सारे लक्षणों के बेसिस पर हम शैवाल को क्लासिफाई करते हैं। इसका चार्ट एनसीईआरटी में बना रखा है, सवाल उस चार्ट पे भी आ सकता है। हां, इसमें मेन क्या है, मुख्य रूप से मेन लक्षण जिसके आधार पर हम इन algae को क्लासिफाई करते हैं, मुख्य लक्षण क्या है, वो वर्णक है। तो मुख्य लक्षण जिसके आधार पर करते हैं वो वर्णक। अब पॉइंट्स लिखने हैं, कौन-कौन से हैं, इसी सीक्वेंस में याद रखो। क्लोरोफिल ए और बी, इसमें क्लोरोफिल ए और सी, और इसमें क्लोरोफिल ए और D. A B, A C, A D याद रखना है भाई। A B green algae, A C brown algae, A D red algae. हरा रंग, हरा रंग तो ग्रीन algae का क्लोरोफिल के कारण होता है, लेकिन ब्राउन algae में भूरा रंग, ब्राउन algae में भूरा रंग किस कारण होता है? फ्यूकोजैंथिन। तो जो भूरा रंग है वो फ्यूकोजैंथिन, और लाल algae में, रेड कलर किस कारण आता है? फाइकोएरिथ्रिन के कारण। तो क्लोरोफिल तो सब में है, और देखो क्लोरोफिल ए सब में है, क्लोरोफिल ए सब में है, ए और बी ग्रीन में, ए और सी ब्राउन में, ए और डी रेड algae में। और याद रखना बच्चों, अपन ने जब प्रोटिस्टा किंगडम पढ़ा था तो उसमें अपन ने यूग्लिनॉइड्स पढ़े थे, यूग्लिनॉइड्स में भी क्लोरोफिल ए और बी होता है। तो कौन सा ऐसा प्रोटिस्टा होता है, कौन सा ऐसा प्रो, प्रोटिस्टा जगत है जिसमें आपको क्लोरोफिल ए और बी मिलेगा? तो याद रखना यूग्लिनॉइड्स। तैयारी 360 डिग्री करो। अब जब चैप्टर तैयार हो रहे हैं तो एक चैप्टर को दूसरे चैप्टर से रिलेट भी कर पाओगे, तब मजा आएगा आप लोगों को। ठीक है, अब आपके पास मुख्य लक्षण, तो मेन लक्षण जो था, मुख्य कारण था विभेदन का, वो तो आपके पास पिगमेंट था। अब इसके बाद स्टोर्ड फूड क्या आता है? तो ग्रीन algae में स्टोर्ड फूड आता है स्टार्च, ब्राउन algae में आता है लैमिनेरिन और मैनिटॉल, और रेड algae में आता है फ्लोरिडियन स्टार्च। फ्लोरिडियन स्टार्च जो है ना बच्चों, वो होता तो स्टार्च जैसा ही है, लेकिन फ्लोरिडियन स्टार्च में जो शाखाएं हैं वो ज्यादा होती हैं, ब्रांचिंग ज्यादा होती है। अमाइलोपेक्टिन होता है स्टार्च के अंदर, उससे ज्यादा। तो अधिक ब्रांचिंग वाला स्टार्च कौन सा होता है? फ्लोरिडियन स्टार्च है। फिर नेक्स्ट लक्षण क्या आता है बच्चों? Cell wall. अब देखो सेल वॉल है तो सेल्यूलोज तो सब में होगा भाई, प्लांट के अंदर पढ़ रहे हैं इनको, तो प्लांट के अंदर पढ़ रहे हो तो सेल्यूलोज तो सब में मिलना है आप लोगों को। अब काम की चीज क्या है? सेल्यूलोज के साथ पेक्टोज या पेक्टिन आएगा ग्रीन algae में, सेल्यूलोज के साथ एल्गिन आएगा ब्राउन algae में, और सेल्यूलोज पेक्टोज के साथ साथ पॉलीसल्फेट एस्टर्स, पॉलीसल्फेट एस्टर्स लाल शैवाल में। याद मोनिका जी क्या बेटा क्वेश्चन, बेटा जब मैं आपका अभी एक बार ये पढ़ा दूं टॉपिक, उसके बाद आप कमेंट करके मुझे बताना बेटा आपका सवाल क्या था। वो इतने सारे कमेंट्स में ध्यान नहीं जाता बेटा। शेख जी ने पूछा है सर क्लोरोफाइसी को सबसे विकसित algae क्यों कहते हैं? बेटा वर्णक के आधार पर। इसमें जो प्रकाश संश्लेषी वर्णक है ना, क्लोरोफिल ए और बी, वो हायर plants उच्च पादपों के समान है, इसलिए कहते हैं। ठीक है। अरे कैरागीन अभी नहीं आएगा बेटा, कैरागीन लाल algae आने दो ना। कैरागीन जो है वो कॉन्ड्रस आयरिश मॉस से मिलती है, जो लाल शैवाल है, और लाल शैवाल अभी पहुंचने दो, हर पॉइंट आएगा। ददीच जी घबराइए मत, जब algae पूरा हो जाएगा ना तो एनसीईआरटी का ऐसा बढ़िया तरीके से घोल के पी जाओगे आप लोग।
ठीक है, फिर आपके पास फ्लेजिला की बात करें तो ग्रीन algae में दो से आठ होते हैं, शीर्ष यानी एपिकल होते हैं और सब के सब समान साइज के होते हैं। ब्राउन algae में दो होते हैं फ्लेजिला, पार्श्व होते हैं और असमान अनइक्वल होंगे। और रेड algae में तो होते ही नहीं, यही खास है। कौन सी ऐसी शैवाल है, कौन सी ऐसी algae है जिसमें आपको फ्लेजिला मिलता ही नहीं, जिसमें आपको गतिशील युग्मक, गतिशील बीजाणु मिलते ही नहीं, तो वो आंसर आपको रेड algae करना है। ठीक है, फिर बात हो रही है आवास की, तो देखो भाई आवास जो है ग्रीन algae जो है वो शुद्ध और लवणीय दोनों जल में मिलती है, और ब्राउन और रेड algae जो है वो अधिकांश लवणीय जल में मिलती है। लवणीय जल को एनसीईआरटी कहती है ब्रैकिश वाटर, जिसमें सॉल्ट ज्यादा होता है, लवण ज्यादा होता है, वो ब्रैकिश वाटर। तो ग्रीन algae तो शुद्ध और लवणीय जल दोनों में मिलती है, और आपके पास ब्राउन algae और रेड algae ज्यादातर लवणीय जल या ब्रैकिश वाटर में मिलेगी। अमन जी लिख दिया बेटा, रेड algae में सेल वॉल में सेल्यूलोज है, पेक्टोज है और पॉलीसल्फेट एस्टर्स है। बात क्लियर बच्चों? क्लियर है बात सबको? यहां तक सबको क्लियर? ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चार्ट से भी प्रश्न पूछ सकते हैं। दो से तीन सवाल अगर आएंगे ना इसमें Plant Kingdom के, तो algae पे जो सवाल आएगा तो algae का ये चार्ट तो याद रखना ही पड़ेगा। क्लियर बात बच्चों? अब एक एक करके, अरे देखो यार सही बता रहा हूं, Plant Kingdom इस तरह से पढ़ लिया ना, दिक्कत कुछ नहीं होगी, कोई दिक्कत ही नहीं होगी। अब, अब हम एक एक करके बात करेंगे लक्षणों की। एक एक करके किसकी बात करनी है भाई? सबसे पहले हरी शैवाल आ जाओ। सबसे पहले हरी शैवाल ग्रीन algae. क्या क्या लक्षण याद रखने हैं, विशेष याद रखने हैं, सब एक एक पॉइंट। सामान्य लक्षण सारे देख लिए। सामान्य <coughs> ग्रीन algae में हमने देख लिया सेल वॉल किससे बनी है, वर्णक कौन से हैं, संचित भोजन कौन सा है, फ्लेजिला कितने हैं, आवास कहां है, सब बता दिया। ये सब तो हमने देख लिया। अब ग्रीन algae में विशिष्ट लक्षण याद रखने हैं। विशिष्ट लक्षण कैसे पहचानोगे? विशिष्ट लक्षण ग्रीन algae के एनसीईआरटी में क्या दे रखे हैं? पहला आपको ध्यान में रखना है क्लोरोप्लास्ट का आकार। ठीक है, सबसे पहला विशेष लक्षण आपको एनसीईआरटी में दे रखा है कि इनमें क्लोरोप्लास्ट के अलग-अलग आकार दे रखे हैं। मतलब इसमें क्लोरोप्लास्ट कप आकार का दे रखा होता है, कप शेप्ड का होता है, तर्कु स्पाइरल शेप का क्लोरोप्लास्ट होता है, रेटिकुलेट जालीदार शेप का होता है, आपके पास मेखला आकार का गर्डल शेप का होता है, आ, स्टार शेप का क्लोरोप्लास्ट होता है। तो ये अलग अलग तरह के या अलग अलग शेप के क्लोरोप्लास्ट हैं। तो आपको याद रखना है कब शेप का क्लोरोप्लास्ट किसमें मिलता है बच्चों? क्लमाइडोमोनास में। किसमें मिलेगा? क्लमाइडोमोनास। स्पाइरल शेप का किसमें मिलेगा? स्पाइरोगायरा। जालीदार रेटिकुलेट किसमें मिलेगा? ऊडीगोनियम में। मेखला आकार का किसमें मिलेगा? यूलोथ्रिक्स में। स्टार आकार का किसमें मिलेगा? जिग्मिया में। तो अलग अलग देखो एनसीईआरटी में उदाहरण तो नहीं है, लेकिन एनसीईआरटी में एक लाइन है कि ग्रीन algae का जो क्लोरोप्लास्ट है वो अलग अलग आकार का होता है। तो यहां पर मैंने क्लोरोप्लास्ट का आकार भी आपको बता दिया और ये आकार किस किस algae में मिलता है ये भी मैंने आपको बता दिया। फिर नेक्स्ट लक्षण क्या है भाई, विशेष लक्षण दूसरा, कि इनके क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है, एक ही क्लोरोप्लास्ट है, इनके क्लोरोप्लास्ट में विशेष संरचनाएं पायरेनॉइड्स पाई जाती हैं। यह भी एनसीईआरटी में है। क्लोरोप्लास्ट का शेप अलग अलग है, यह दे रखा है, और क्लोरोप्लास्ट के अंदर विशेष संरचनाएं क्या पाई जाती हैं, पायरेनॉइड्स। पायरेनॉइड्स किससे बना है बच्चों? पायरेनॉइड्स बना होता है स्टार्च और प्रोटीन से। इसमें आपको ध्यान में रखना है पेरिफेरी में, परिधि में स्टार्च होता है और केंद्र या सेंटर में प्रोटीन होता है। तो हरी शैवाल ग्रीन algae की बात हो रही है, ग्रीन algae के क्लोरोप्लास्ट में पायरेनॉइड्स हैं। पायरेनॉइड स्टोरेज बॉडीज होती हैं। पायरेनॉइड्स किससे बनी है? स्टार्च और प्रोटीन से। स्टार्च कहां होता है, प्रोटीन कहां होता है, यह भी याद रखना। तो स्टार्च परिधि में होता है, पेरिफेरी में, और सेंटर में, केंद्र में क्या मिलेगा? प्रोटीन्स मिलेंगे। यह लक्षण ध्यान रखना है। फिर आपको कायिक जनन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, ग्रीन algae में कायिक जनन, वही algae में पता ही है कायिक जनन किसके द्वारा होगा भाई, फ्रैगमेंटेशन के द्वारा। अलैंगिक जनन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन अपन ने देखा था बीजाणु होते हैं, और मुख्य बीजाणु कौन से होंगे? चल बीजाणु या जूस्पोर्स। और लैंगिक जनन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो आइसोगेमस हो सकता है, अनाइसोगेमस हो सकता है, अंडयुग्मी आइसोगेमस, कुछ भी हो सकता है। ये सारे ग्रीन algae के लक्षण हैं। ये सारे लक्षण किसमें हैं? ग्रीन algae के। क्लोरोप्लास्ट का शेप याद रखना, क्लोरोप्लास्ट के अंदर पायरेनॉइड्स याद रखना, और ये जनन के प्रकार हैं। फिर खेल आता है उदाहरण का। क्लोरेला क्लमाइडोमोनास को प्रोटिस्टा किंगडम में जगह दी गई है शेख जी, है तो हरी शैवाल। क्लोरेला क्लमाइडोमोनास के उदाहरण तो यहीं पे पड़ेंगे, है तो वो ग्रीन algae, लेकिन क्वेश्चन आ जाए कि पांच जगत वर्गीकरण के आधार पर उनको रखा कहां गया है, उनको स्थान कहां दिया गया है, तो प्रोटिस्टा में स्थान दिया गया है। ठीक है।
अब उदाहरण भाई, ग्रीन algae में क्या-क्या लक्षण आपको ध्यान में रखने हैं? तो हरी शैवाल के उदाहरण आपके पास क्या-क्या हैं? अभी हम बात कर रहे थे क्लोरेला की, आपको याद रखना है क्लोरेला इसलिए इंपॉर्टेंट है, एक कोशिकीय है, यूनिसेल्युलर होती है भाई, यूनिसेल्युलर है इसलिए फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में जगह कहां दी थी? प्रोटिस्टा में। लेकिन एक कोशिकीय है और ये अगतिशील होती है, नॉन मोटाइल होती है बच्चों। क्लोरेला में गति नहीं पाई जाती। एक तो ये एससीपी का सोर्स होती है, ये आपको पता होना चाहिए, सिंगल सेल प्रोटीन। क्लोरेला में प्रोटीन की मात्रा ज्यादा होती है, इसको सिंगल सेल प्रोटीन के रूप में यूज करते हैं। दूसरा एनसीईआरटी में दे रखा है अंतरिक्ष यात्री, स्पेस ट्रैवलर्स जो हैं वो इसको यूज करते हैं। तो स्पेस ट्रैवलर्स किस शैवाल का यूज करते हैं? एकल कोशिका प्रोटीन में किसका यूज किया जाता है? उदाहरण क्लोरेला है। फिर दूसरा उदाहरण क्लमाइडोमोनास। क्लमाइडोमोनास का डायग्राम भी एनसीईआरटी में है, चित्र याद रखना, चित्र याद रखना भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। चित्र क्लमाइडोमोनास का दे रखा है, ये भी एक कोशिकीय होती है लेकिन इस पर फ्लेजिला होता है, ये गतिशील है, ये आपके पास गतिशील है। फिर आपको क्या दे रखा है? यूलोथ्रिक्स, इसका भी डायग्राम एनसीईआरटी में है। यूलोथ्रिक्स तंतुमय होती है, फिलामेंटस, तंतुमय है यानी फिलामेंटस है, इसको पॉन्ड स्कम भी कहते हैं हम। फिर एक स्पायरोगायरा याद रखना है, स्पायरोगायरा भी तंतुमय, कैसी है? फिलामेंटस है, ये भी फिलामेंटस है, इसको वाटर सिल्क कहते हैं भाई। तो यूलोथ्रिक्स स्पायरोगायरा हरी शैवाल है, कैसे? तंतुमय है यानी फिलामेंटस है। फिर आपको याद रखना है कारा बच्चों, कारा इसलिए इंपॉर्टेंट है, कारा बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कारा के बारे में ट्वेल्थ का जो चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर में कारा की बात कर रखी है बच्चों। कारा में आपको बता रखा है कि ये एक लिंगाश्रयी होती है, मोनोइशियस बता रखा है, क्योंकि कारा में एक ही कारा पर नर और मादा लैंगिक अंग दोनों होते हैं। मादा लैंगिक अंग ऊपर होता है, नर लैंगिक अंग नीचे होता है। तो कारा के बारे में फर्स्ट चैप्टर ट्वेल्थ में दे रखा है मोनोइशियस है। फिर इसकी जो कोशिका भित्ति होती है बच्चों, उसमें कैल्शियम कार्बोनेट होता है, इसकी कोशिका भित्ति में कैल्शियम कार्बोनेट होता है। फिर क्या होता है, एक और इंपॉर्टेंट चीज यह है कि शैवाल में, शैवाल में जो लैंगिक अंग सेक्स ऑर्गन्स होते हैं ना, वो एक कोशिकीय होते हैं। सेक्स ऑर्गन्स जो हैं, लैंगिक अंग होते हैं, वो एक कोशिकीय होते हैं, लेकिन कारा अपवाद है। कारा में जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो बहुकोशिकीय होते हैं, अपवाद याद रखना।
अरे बच्चों सारे पॉइंट बता दूँगा सटीक तरीके से, यहाँ पर अगर आपने पढ़ लिया तो। तो अपवाद में यहाँ पर सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो बहुकोशिकीय होंगे कारा के। और वैसे शैवाल में algae के अंदर क्या होता है भाई, algae जो है उसमें सेक्स ऑर्गन्स एक कोशिकीय होते हैं। यूलोथ्रिक्स गर्डल शेप होता है, शेख जी जो लिखा दिया बेटा आप उसको वापस कमेंट करके क्यों लिख रहे हो? गर्डल शेप का यूलोथ्रिक्स लिखा तो दिया बेटा, वही सवाल आप वापस पूछ रहे हो बेटा। तो कारा स्पाइरोगायरा, स्पाइरोगायरा बिल्कुल गतिशील है बच्चों। फिर कॉलोनी में कौन रहती है? वॉल्वॉक्स, इसका डायग्राम भी है, ये कॉलोनियल है और गतिशील है, याद है? तो एनसीईआरटी में वॉल्वॉक्स का डायग्राम है, एनसीईआरटी में क्लमाइडोमोनास का डायग्राम है, यूलोथ्रिक्स का डायग्राम है, कारा का डायग्राम है। जिसको मैंने टिक कर दिया है वो आपको एनसीईआरटी के डायग्राम भी ध्यान रखना है। क्लियर है बात इतनी? इतनी सबको क्लियर है भाई? ये सारे उदाहरण आपको ग्रीन algae के याद रखने हैं, उनके आर्थिक महत्व के साथ मैंने बता दिया। हो जाएगा मोनिका जी, शॉर्ट से पढ़ के देखो, पढ़ना तो आपको पड़ेगा बेटा, रिवाइज बढ़िया तरीके से कर रहे हो, एनसीईआरटी बढ़िया तरीके से तैयार कर रहे हो ना, तो हो जाएगा बिल्कुल, बस मेहनत रखो, भरोसा रखो, कर लो। तो ये हमने सबने किसके लक्षण देख लिए भाई? ग्रीन algae के लक्षण मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। अब आपके पास नेक्स्ट क्या आता है? ब्राउन algae या भूरी शैवाल। अब मैंने कौन सी किसकी बात करनी है? ब्राउन algae या भूरी शैवाल की। अब क्या ध्यान रखना है भूरी शैवाल या ब्राउन algae में लक्षण? ब्राउन algae में हमको मालूम चल गया वर्णक कौन से हैं, क्लोरोफिल ए है, क्लोरोफिल सी है। भूरा रंग किस कारण है? भूरा रंग जो है ब्राउन कलर फ्यूकोजैंथिन के कारण है। संचित भोजन स्टोर्ड फूड कौन सा है? लैमिनेरिन मैनिटॉल है। फ्लेजिला कितने होते हैं? दो होते हैं, अनइक्वल होते हैं, पार्श्व होते हैं। ये सारे लक्षण अपन ने देख लिए। अब काम की चीज ब्राउन algae में और क्या-क्या है? तो पहली चीज तो है इनमें साइज में वेरिएशंस होते हैं। पॉइंट एनसीईआरटी खोल के बैठे हो तो सारे पॉइंट नोट करते रहना। इनके आकार में विभिन्नताएँ आती हैं। तो इनके आकार में विषमताएँ कैसी आती हैं? जैसे इनमें सबसे सिंपल रूप जो होता है, सिंपल शाखित रूप कौन सा है? एक्टोकार्पस। सबसे सरल शाखित भूरी शैवाल एक्टोकार्पस होती है और 100 मीटर तक बड़ी बड़ी फैली हुई कौन सी होती है? कैल्प्स। है कि नहीं पॉइंट?
अंडरलाइन कर लेना एनसीईआरटी में। तो ब्राउन algae जो है, ब्राउन algae में साइज की विविधता सबसे ज्यादा होती है। छोटी सरल ब्राउन algae जो है वो तो है एक्टोकार्पस, और वो भूरी शैवाल जो समुद्र में 100-100 मीटर लंबी फैली हुई होती है उसे हम कहते हैं कैल्प्स या वो लैमिनेरियंस है। ये पहला पॉइंट है भूरी शैवाल में। फिर भूरी शैवाल में दूसरा पॉइंट याद रखना है, इनकी कोशिका भित्ति में एल्गिन होता है। एनसीईआरटी में यह भी दे रखा है कि एल्गिन एक हाइड्रोकोलॉइड है, एल्गिन एक हाइड्रोकोलॉइड होता है। अब ये सेल वॉल में, कोशिका भित्ति में जब ये हाइड्रोकोलॉइड होगा ना, तो ये शैवाल का बचाव करेगा, सूखेपन से, टूटने से बचाव करेगा। तो हाइड्रोकोलॉइड जो होता है वो बेसिकली क्या देता है, सुरक्षा देगा ब्राउन algae को। ये आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट पॉइंट ब्राउन algae में क्या याद रखना है भाई, नेक्स्ट है कि इन ब्राउन algae में जो थैलस है वो थैलस कितने हिस्सों में विभाजित होता है, तीन भागों में। सबस्ट्रेटम से जुड़ने में होल्ड फास्ट, तने रूपी स्टाइप और पत्ती रूपी जो प्रकाश संश्लेषी करता है या फोटोसिंथेटिक फ्रॉन्ड्स। ये भी एनसीईआरटी में है पॉइंट। कुछ किसका सवाल आ जाए, ऐसी कौन सी algae है, ऐसी कौन सी शैवाल है जिसका थैलस होल्ड फास्ट, स्टाइप और फ्रॉन्ड में विभाजित है, तो वो ब्राउन algae है। वो क्या हो गई भाई, ब्राउन algae है। फिर आपके पास प्रकाश संश्लेषण कौन करेगा इसमें, फ्रॉन्ड्स। प्रकाश संश्लेषी क्षमता या फोटोसिंथेटिक एबिलिटी किसमें होगी, फ्रॉन्ड्स। हाँ, एल्गिन या एल्गिनिक अम्ल एक ही बात है भाई। फिर ब्राउन शैवाल में आपको याद रखना है, इनके जो बीजाणु हैं, इनके जो स्पोर्स होते हैं भाई, वो होंगे तो बिल्कुल सही बात है जू स्पोर्स होंगे। इनमें दो फ्लेजिला होंगे, ये भी आपको पता है, और नाशपाती आकार के होते हैं। किस आकार के होंगे, नाशपाती, पियर शेप्ड इंपॉर्टेंट है। सबस्ट्रेटम का मतलब होता है बेटा जगह जिस पे जुड़ते हैं, जिस भी जगह पर ब्राउन algae जुड़ रही है ना, तो जिस पर जुड़ती है उसको सबस्ट्रेटम कहते हैं। बीजाणु, चल बीजाणु जू स्पोर्स हैं, दो फ्लेजिला होते हैं और नाशपाती आकार के हैं। इनके युग्मक भी याद रखना बच्चों, इनके गैमीट्स भी बिल्कुल पायरीफॉर्म शेप्ड होते हैं, पायरीफॉर्म शेप्ड या नाशपाती आकार के होते हैं। तो यह भी सवाल आपसे पूछ सकते हैं, ऐसी शैवाल बताओ, ऐसी algae बताओ जिसके बीजाणु स्पोर्स भी नाशपाती आकार के हैं और जिनके गैमीट्स या युग्मक भी नाशपाती आकार के हैं, तो पियर शेप्ड गैमीट्स किसमें होंगे, ब्राउन algae. तो स्पोर्स भी आपके पास पियर शेप्ड हैं, गैमीट्स भी आपके पास पियर शेप्ड हैं। किसकी बात हो रही है, ब्राउन algae की।
तो ब्राउन algae के लक्षण, हमने साइज में वेरिएशंस की बात कर ली, सेल वॉल में एल्गिन की बात कर ली, इनका थैलस इतने हिस्सों में डिवाइडेड है, स्पोर और गैमीट के लक्षणों की बात कर ली है। अब इनमें उदाहरण ध्यान रखने हैं भाई। अब ब्राउन algae के एग्जाम्पल्स याद रखने हैं, तो आ जाओ। ब्राउन algae के एग्जाम्पल कैसे पढ़ोगे, कैसे याद रखोगे? तो ब्राउन algae में क्या-क्या आएगा देखो भाई। ब्राउन algae में एक तो एक्टोकार्पस, सबसे सिंपल अपन ने बात कर ली। फिर लैमिनेरिया, जिसको अपन ने केल्प्स भी कहा था। लैमिनेरिया आपको याद रखना है बच्चों, एडिबल होती है या खाने योग्य है, ये एनसीईआरटी में दे रखा है। लैमिनेरिया खाने योग्य या एडिबल algae है। लैमिनेरिया के साथ साथ सैरगैसम भी दे रखा है, सैरगैसम भी एडिबल या खाने योग्य है, एनसीईआरटी में दे रखा है ना। दोनों की दोनों लवणीय जल में मिलती है, दोनों की दोनों मराइन वाटर में मिलती हैं, और मराइन फॉर्म है, लवणीय जल में मिलती है, और दोनों को खाने में यूज किया जाता है। हाँ, लैमिनेरियल से आपको आयोडीन भी मिलता है, तो कौन सी शैवाल से आयोडीन भी प्राप्त होगा? लैमिनेरिया। सैरगैसम हमने देख लिया। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट है फ्यूकस। फ्यूकस इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एकमात्र डिप्लॉइड algae है, एकमात्र। सारी की सारी algae, सारी की सारी शैवाल अगुणित होती है। ग्रीन हो, ब्राउन हो, रेड हो, सारी algae जो है ना, algae हैप्लॉइड ही होती है, अगणित ही हो, अगुणित होती है। लेकिन एकमात्र ऐसी शैवाल जो द्विगुणित होती है, डिप्लॉइड है, वो आपके पास फ्यूकस है। फिर आपके पास और एग्जाम्पल याद रखना है डिक्टियोटा। तो ये आपके पास ब्राउन algae के एग्जाम्पल्स हैं और उनका योग है। कौन सी ऐसी, कौन सी ऐसी भूरी शैवाल है जो खाने योग्य होती है? तो आपको याद रखना है खाने योग्य लैमिनेरिया और सैरगैसम। खाने योग्य में हम किसे यूज करते हैं? लैमिनेरिया और सैरगैसम। क्लियर भाई? तो ये हमने, हाँ, इसका चक्र भी हम देखेंगे, फ्यूकस का डिप्लॉन्टिक होता है। तो ब्राउन algae के लक्षण सबको क्लियर, ब्राउन algae के लक्षण सबको क्लियर हो गए क्या भाई? उदाहरण भी देख लिए, लक्षण भी हमने देख लिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर ध्यान रखना है। फिर हमारे पास रेड algae आती है।
नेक्स्ट हमारे पास या आखिरी शैवाल कौन सी है? लाल शैवाल, रेड algae. रेड algae के बारे में क्या-क्या फीचर्स हमने देख लिए? हमने देख लिया कि ये ज्यादातर लवणीय जल में मिलती है, ये हमको मालूम चल गया रेड algae के बारे में। फिर हमको मालूम चल गया रेड algae के बारे में कि इसमें क्लोरोफिल ए और डी है। ए और डी है, लाल रंग फाइकोएरिथ्रिन के कारण होता है, ये भी हमको पता चल गया। फिर हमको मालूम चल गया इसमें संचित भोजन स्टोर्ड फूड फ्लोरिडियन स्टार्च है। फ्लोरिडियन स्टार्च में शाखाएं या शाखित वो ब्रांचिंग ज्यादा होती है। फिर हमने देखा सेल वॉल में सेल्यूलोज है, पेक्टिन है और पॉलीसल्फेट के एस्टर्स हैं, और फ्लेजिला इसमें होता ही नहीं। तो ये तो अपने सब पॉइंट्स देख लिए। इसके अलावा रेड algae के बारे में क्या याद रखना है? अधिकांश जो रेड algae है वो बहुकोशिकीय होती है। ये एनसीईआरटी का पॉइंट है बच्चों, एनसीईआरटी में दे रखा है ना कि रेड algae का जो थैलस होता है वो आपके पास बहुकोशिकीय है। तो अधिकांश लाल शैवाल बहुकोशिकीय है, मल्टी सेल्यूलर है थैलस। फिर आपको ध्यान में रखना है ये ऐसी algae है जो समुद्र की सतह पर भी मिलती है, यानी सरफेस पर भी मिलती है और गहराई में भी मिलती है। ये ही तो याद याद पॉइंट याद रखना है, कौन सी ऐसी शैवाल है जो समुद्र की सरफेस पर भी मिलेगी और ग्रेट डेप्थ्स गहराई में भी मिलेगी। हरी और भूरी शैवाल, ग्रीन और ब्राउन algae बहुत ज्यादा गहराई में नहीं मिलती भाई, लेकिन कौन सी शैवाल है जो बहुत अधिक गहराई में सतह पर भी मिलेगी और गहराई में भी मिलेगी, तो वो रेड algae है। फिर रेड algae में आपको याद रखना है इनके जो बीजाणु हैं, स्पोर्स हैं, वो अगतिशील होंगे। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, ये तो सीधा सवाल बन सकता है कि नॉन मोटाइल स्पोर्स और नॉन मोटाइल गैमीट्स किसमें मिलेंगे, जिनके युग्मक भी अगतिशील हों, जिसके बीजाणु भी नॉन मोटाइल हों, तो किस शैवाल की बात हो रही है? रेड algae. अगर आपके पास अगर आपके पास सवाल आ जाए कि ऐसे युग्मक, ऐसे बीजाणु जो नाशपाती आकार के हैं, जो पियर शेप्ड गैमीट्स हैं, पियर शेप्ड स्पोर्स हैं, इसका मतलब ब्राउन algae की बात हो रही है। और आपके पास अगर अगतिशील या नॉन मोटाइल गैमीट्स और स्पोर्स दे रखे हैं तो रेड algae की बात हो रही है। फिर इसमें आपको ध्यान में रखना है, नेक्स्ट पॉइंट क्या और दे रखा है कि निषेचन बाद, फर्टिलाइजेशन के बाद जटिल परिवर्तन, कॉम्प्लेक्स चेंजेस किसमें देखे जाते हैं, तो आपको यह भी याद रखना है कॉम्प्लेक्स चेंजेस आफ्टर फर्टिलाइजेशन।
तो वो रेड algae है। रेड algae में फर्टिलाइजेशन के बाद कॉम्प्लेक्स चेंजेस देखे जाएंगे, तो वो भी किसकी बात हो रही है? रेड algae की बात हो रही है। ठीक है, गॉडिकॉव इफेक्ट होता है बिल्कुल रेड algae में, लेकिन गॉडिकॉव इफेक्ट एनसीईआरटी में नहीं है जी बेटा। गॉडिकॉव इफेक्ट का मतलब ये होता है कि सतह पर, सरफेस जो है ना, सरफेस पर आपके पास कैसी शैवाल का रंग होता है? नीला, और जैसे जैसे वो गहराई में जाती है लाल प्रतीत हो जाती है। तो ये रेड algae है, और रेड algae में आपको याद रखना है उदाहरण। अब तो रेड algae के उदाहरण यहीं पर देख लेते हैं भाई। तो रेड algae में आपके पास उदाहरण यहां पे ले लिया, पहला उदाहरण मैंने ले लिया पॉलीसाइफोनिया, ये उदाहरण है। दूसरा उदाहरण है पॉरफायरा। पॉरफायरा के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, ये भी खाने योग्य है या एडिबल है, तो ये भी पॉइंट एनसीईआरटी में है, ये भी पॉइंट एनसीईआरटी में है, लवणीय या मराइन वाटर में। तो तीन algae है बच्चों जो खाने योग्य थे लवणीय जल में। लवणीय जल में तीन algae थे खाने योग्य, पॉरफायरा, लैमिनेरिया और सैरगैसम। फिर आपको दो उदाहरण और याद रखने हैं, जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया। जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया, इन लाल शैवाल से क्या प्राप्त होता है? अगार अगार। तो अगार अगार किससे मिलेगा? जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया से मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्ड्रस, कॉन्ड्रस जिसे हम आयरिश मॉस कहते हैं, ये लाल algae है, इससे क्या प्राप्त होता है? कैरेगीन। और कैरेगीन और अगार अगार का काम लगभग एक जैसा है भाई। कैरागीन और अगार अगार जो हैं उनका प्रमुख काम होता है आइसक्रीम और जेलीज को गाढ़ा बनाने के लिए यूज होता है। और अगार अगार जो है वो सूक्ष्म जीवों के प्रवर्धन में या जब हम माइक्रोब्स को कल्चर करते हैं तो सॉलिडिफाइंग एजेंट के रूप में काम करता है। तो ये सारे पॉइंट्स और ये सारे उदाहरण आपको algae के ध्यान में रखने हैं भाई। algae हमने पूरा कर लिया, ग्रीन algae देख लिया, ब्राउन देख लिया, रेड algae देख लिया, लक्षण देख लिए, उदाहरण देख लिए सारे। कॉन्ड्रस से कैरेगिन मिलेगा रेड, एल्गिन जो है वो ब्राउन algae से मिलेगा, ये भी हाइड्रोकोलॉइड है बच्चों। कैरागीन भी याद रखना एक हाइड्रोकोलॉइड का ही एग्जाम्पल है। तो ये सारा algae और उसके लक्षण। फिर आर्थिक महत्व याद रखना बच्चों, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। आर्थिक महत्व या इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में क्या याद रखना है कि 50% पृथ्वी पर जितना प्रकाश संश्लेषण हो रहा है, इस अर्थ पे जितना photosynthesis हो रहा है, उसका 50% algae करता है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है कि algae का सबसे इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ही क्या है, 50% photosynthesis.
कुल प्रकाश संश्लेषण का 50% कौन करता है? शैवाल करता है। तो ये सारे पॉइंट्स जो थे वो हमने algae में देख लिए। ठीक है भाई, तो algae हमारे पास हो गया। अब algae से हम नेक्स्ट प्लांट पे चलेंगे और algae के बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है? ब्रायोफाइट्स, या जिसको हम कहते हैं ब्रायोफाइटा। तो algae हमने देख ली, algae के सारे प्रकार हमने देख लिए, उनके उदाहरण देख लिए, लक्षण देख लिए, सारे पॉइंट algae के कवर हो गए भाई। अब algae के बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है? ब्रायोफाइटा आएगा। अब ब्रायोफाइटा में क्या-क्या पॉइंट, एक-एक करके वापस वही सही, ब्रायोफाइट्स आ जाओ। अब ब्रायोफाइट्स में सबसे पहली चीज आवास ध्यान रखना है, हैबिटेट। जैसे आपके पास, अ, algae में हैबिटेट क्या था? फ्रेश वाटर या मराइन वाटर दोनों थे। तो अपने पास जो आवास है ना ब्रायोफाइटा का, वो आपको ध्यान में रखना है। तो आवास में आपको याद रखना है बच्चों, ये मॉइस्ट सॉइल में मिलेंगे, आर्द्रता वाले मॉइस्ट सॉइल में मिलेंगे। मॉइस्ट सॉइल का मतलब है और छायादार क्षेत्रों में, छायादार का मतलब है शेडी एरियाज में। तो पहली चीज तो आपको ध्यान में रखनी है बच्चों, ये छायादार क्षेत्रों में मिलते हैं, जहाँ पर छाया होती है, जहाँ पर सूरज की रोशनी कम होती है, तो छाया प्रिय पादप है, शेड्स में पाए जाते हैं, इसलिए इसको स्कायोफाइट्स कहते हैं। और दूसरा मॉइस्ट सॉइल क्यों है? क्योंकि इनको फर्टिलाइजेशन के लिए, इनको निषेचन के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? वाटर की। और क्योंकि इनको फर्टिलाइजेशन के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? वाटर की, इसलिए इनको पादप जगत के उभयचर कहा जाता है। तो पादप जगत के उभयचर या एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom किसे कहेंगे? ब्रायोफाइट्स को। क्यों कहेंगे? क्योंकि रहते तो ये सॉइल में हैं, लेकिन आर्द्रता या नमी वाले सॉइल में रहते हैं, इनको फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए, इसलिए एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom है। फिर नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या दे रखा है बच्चों, इनमें भी संवहनीय ऊतक नहीं आए हैं, ये भी नॉन वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स हैं। क्रिप्टोगैम्स का मतलब तो आप समझ गए, इनमें बीज नहीं होते, सीड्स नहीं होते, और नॉन वैस्कुलर का मतलब है इनमें जाइलम और फ्लोएम भी नहीं है। तो जाइलम और फ्लोएम नहीं होते और बीज नहीं होते, इसलिए इनको नॉन वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स कहते हैं।
फिर नेक्स्ट चीज जो है बच्चों, इनमें एम्ब्रियो अब बन जाएगा, इनके अंदर भ्रूण का निर्माण होगा, इनको हम एम्ब्रियोफाइटा कहेंगे। तो भ्रूण बनता है, एम्ब्रियो बनेगा, और एम्ब्रियो बनेगा इसलिए इसको क्या कहते हैं, एम्ब्रियोफाइटा। महेंद्र जी ये ट्रैकियोफाइटा नहीं होते बेटा, ट्रैकियोफाइटा तो तब होंगे जब जाइलम में ट्रैकीड्स आ जाएंगे, जब जाइलम बनेगा। ये ट्रैकियोफाइटा नहीं है बेटा, ट्रैकियोफाइटा सबसे पहले टेरिडोफाइट्स थे। फिर आपके पास ब्रायोफाइट्स की जो मुख्य काय है, मेन प्लांट बॉडी है बच्चों, जो मेन प्लांट बॉडी है वो algae से ज्यादा विभेदित है, algae से अधिक विभेदित है, algae से अधिक डिफरेंशिएटेड है। ये एनसीईआरटी की लाइन है। algae में तो थैलस था, इनमें थैलस जैसी संरचना, मतलब इसमें तने जैसी, मूल जैसी, पत्ती जैसी संरचनाएं आ जाती हैं। तो इनके अंदर algae से ज्यादा डिफरेंशिएटेड है, इनमें मूल रूपी यानी रूट जैसे स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं जिसे राइजॉइड्स कहते हैं। और राइजॉइड्स को हम हिंदी में क्या कहते हैं, मूलाभास। तो मूल रूपी संरचना राइजॉइड्स किसमें मिलेंगे, ब्रायोफाइट्स में मिलेंगे। तो आपके पास ये लक्षण ध्यान में रखने हैं ब्रायोफाइट्स के। अब खेल क्या है सुनना, ब्रायोफाइट्स की जो मेन प्लांट बॉडी है, मेन प्लांट बॉडी, जब आप किसी भी ब्रायोफाइट को देख रहे हो, रिक्सिया, मर्केंशिया, किसी मॉस को देख रहे हो, तो आप जब किसी भी प्लांट बॉडी को देखते हो ब्रायोफाइट्स की, वो एक तो अगुणित होगी, हैप्लॉइड होगी, ठीक है, और उस पर गैमीट्स बनेंगे, और क्योंकि उस पर गैमीट्स या युग्मक बनेंगे उसे कहते हैं गैमीटोफाइट, उसे कहते हैं युग्मकोद्भिद। तो ब्रायोफाइट्स की जो मेन प्लांट बॉडी है, जब आप किसी भी ब्रायोफाइट को देख रहे हो तो जो उसमें दिख रहा है पत्ते जैसी संरचना, तने जैसी, मूलाभास, राइजॉइड्स, ये सब गैमीटोफाइट का लक्षण है। मूलाभास भी एन, ये गैमीटोफाइट होता है। ये बात ब्रायोफाइट्स की क्लियर है। ब्रायोफाइट्स का आवास हमने देख लिया, इसको पादप जगत के उभयचर कहते हैं। संवहनीय ऊतक इनमें अभी तक नहीं आए हैं, नॉन वैस्कुलर, मतलब algae और ब्रायोफाइट्स में कॉमन चीज क्या है, algae और ब्रायोफाइट्स दोनों में ही संवहनीय ऊतक जाइलम फ्लोएम नहीं है। फिर आपके पास एम्ब्रियो इनमें बनने लग जाएगा, इनमें मुख्य प्लांट बॉडी गैमीटोफाइट होती है। अब कैसे ध्यान में रखोगे, नेक्स्ट पॉइंट आ जाओ। अब क्या कुछ नहीं करना, गैमीटोफाइट से चालू कर दो युग्मकोद्भिद।
तो मुख्य प्लांट बॉडी मतलब जो मकान है बच्चों वो किसका है? युग्मकोद्भिद का है। ब्रायोफाइट का जो मकान बना हुआ है वो युग्मकोद्भिद है, यानी आपके पास गैमेटोफाइट है, और इस गैमेटोफाइट में आपके पास, ठीक, अब गैमेटोफाइट है बच्चों तो इस पे युग्मक बनेंगे ना। अगर ये युग्मकोद्भिद है, गैमेटोफाइट है, तो इस पर युग्मक बनेंगे, गैमीट्स, और गैमीट्स बनने के लिए इनमें लैंगिक अंग होंगे, एंथेरिडिया। एंथेरिडिया क्या होता है? मेल सेक्स ऑर्गन, नर लैंगिक अंग यानी मेल सेक्स ऑर्गन क्या हो गया? एंथेरिडिया। और मादा लैंगिक अंग, फीमेल सेक्स ऑर्गन क्या हो गया? आर्कीगोनिया। तो नर लैंगिक अंग और मादा लैंगिक अंग याद रखने हैं। और ये नर लैंगिक अंग, मादा लैंगिक अंग, एंथेरिडिया, आर्कीगोनिया बहुकोशिकीय होंगे। इनमें सेक्स ऑर्गन्स बहुकोशिकीय होंगे, मल्टी सेल्यूलर। फिर नर लैंगिक अंग से नर युग्मक बनेगा भाई। एंथेरिडिया से क्या बनेगा? नर लैंगिक अंग से नर युग्मक, मेल गैमीट्स बनेंगे, और नर युग्मकों को, मेल गैमीट्स को कहते हैं एंथेरोजोइड्स। याद रखना बच्चों, ये कॉमा शेप के होंगे, इनका आकार कॉमा जैसा होता है और इनमें दो फ्लेजिला लगे होते हैं। और आर्कीगोनिया से आपके पास अंड कोशिका बनेगी, मादा युग्मक। भाई आप समझ गए, युग्मकोद्भिद कहा है गैमेटोफाइट, इसका मतलब ये गैमीट्स बनाते हैं, युग्मक बनाते हैं, और युग्मक बनाने के लिए लैंगिक अंग होने जरूरी है। फिर ये नर युग्मक अंड कोशिका तक कैसे पहुंचेंगे भाई? ये नर युग्मक अंड कोशिका तक तैरते हुए पहुंचेंगे, पानी की सहायता से पहुंचेंगे, तो उसे कहते हैं जूडियोगेमी। उसे कहते हैं जूडियोगेमी। जूडियोगेमी का मतलब है कि फर्टिलाइजेशन के लिए, निषेचन के लिए जल चाहिए। फर्टिलाइजेशन के लिए पानी क्यों चाहिए? क्योंकि पानी में ही नर युग्मक तैरते हुए जाएंगे, तैरते हुए जाएंगे निषेचन, और नर युग्मक गतिशील होंगे और मेल गैमीट्स मोटाइल होते हैं। पानी चाहिए निषेचन के लिए, इसको जूडियोगेमी। और जूडियोगेमी बनते ही अब क्या बन जाएगा? युग्मनज, जाइगोट बनेगा भाई, जाइगोट। और ये जाइगोट अब किस में विकसित होगा? बीजाणुद्भिद में। ये किसका निर्माण करेगा? स्पोरोफाइट का।
ये टू एन है भाई, ये बहुकोशिकीय होता है। एनसीईआरटी में सारे पॉइंट दे रखे हैं बच्चों, अच्छी तरह याद रख लेना वन शॉट में। जो युग्मनज से बीजाणुद्भिद बनेगा स्पोरोफाइट, वो स्पोरोफाइट बहुकोशिकीय है और बहुकोशिकीय होने के साथ साथ तीन हिस्सों में विभाजित होता है, फुट, सीटे और कैप्सूल। सब टू एन है बच्चों। ये सवाल भी पूछेंगे आपसे एग्जाम में, आपको संरचनाओं के नाम दे देंगे, आपसे पूछेंगे कौन सा अगुणित है, कौन सा द्विगुणित है, कौन सा हैप्लॉइड, कौन सा डिप्लॉइड, तो यही याद रख लो। फुट, सीटे और कैप्सूल जो हैं वो सब द्विगुणित हैं क्योंकि वो बीजाणुद्भिद स्पोरोफाइट का उदाहरण है। स्पोरोफाइट बहुकोशिकीय है। फिर इस स्पोरोफाइट में कैप्सूल है, बिल्कुल है। इस कैप्सूल के अंदर मियोसिस या अर्धसूत्री विभाजन होगा। अर्धसूत्री विभाजन होगा तो हमारे पास स्पोर या बीजाणु बनेंगे और ये स्पोर बीजाणु एन है और ये अंकुरण के द्वारा, जर्मिनेशन के द्वारा वापस गेमीटोफाइट बना देंगे। ये पूरा का पूरा लाइफ चक्र ब्रायोफाइट्स का है। इसमें अगुणित द्विगुणित दोनों अवस्थाएं हैं। इसे हैप्लोडिप्लॉन्टिक चक्र कहते हैं। इस चक्र को ही हम क्या कहते हैं? हैप्लोडिप्लॉन्टिक। सुन लेना, इसमें स्पाइरुलिना भी सम्मिलित है, बिल्कुल है गुरुजी, लेकिन स्पाइरुलिना ब्लू ग्रीन algae होती है बेटा, वो नील हरित शैवाल है जिसको मोनेरा जगत में पढ़ते हैं। तो अब आपको पास क्या नेक्स्ट पॉइंट याद रखना है? देखो भाई, ब्रायोफाइट्स का मेन पॉइंट, ब्रायोफाइट्स का मुख्य लक्षण जो है, जो मकान है वो गेमीटोफाइट है। प्रभावी अवस्था गेमीटोफाइट है और बेचारी अवस्था बीजाणुद्भिद है। बेचारी मतलब ये किराएदार है, मतलब यहां पर ये किराएदार किसके मकान में रह रही है? ये गेमीटोफाइट के साथ रहती है, गेमीटोफाइट के ऊपर ही रहती है। आवास के लिए और पोषण के लिए, मतलब न्यूट्रिशन और हैबिटेट सपोर्ट के लिए बीजाणुद्भिद किस पे निर्भर है? युग्मकोद्भिद पर। तो डोमिनेंट फेज कौन सा होता है भाई? ब्रायोफाइट्स का डोमिनेंट फेज प्रभावी अवस्था गेमीटोफाइट है। बीजाणुद्भिद है तो बहुकोशिकीय, लेकिन ये किस पे निर्भर है? ये पोषण और आवास, न्यूट्रिशन और सपोर्ट के लिए ये गेमीटोफाइट पर निर्भर होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसी चार्ट से मैंने आपको बता दिया।
मुख्य अवस्था, प्रभावी अवस्था, डोमिनेंट अवस्था किसकी है, मकान किसका है, गैमेटोफाइट। किराएदार कौन है, किराएदार बीजाणु उद्भिद है। मतलब वो पोषण के लिए और आवास के लिए किस पे निर्भर रहेगा भाई, वो गैमेटोफाइट पर निर्भर रहेगा। क्लियर बात सबको इतनी? ये पूरा हैप्लोडिप्लोन्टिक चक्र कौन से अगुणित है, कौन से द्विगुणित है, ये भी मैंने आपको बता दिया है। अब उदाहरण पे बात करें तो अब अपने पास जब हम ब्रायोफाइट्स की या ब्रायोफाइटा की बात करते हैं तो ब्रायोफाइटा में हम दो पढ़ेंगे, एक लिवरवर्ट्स के बारे में और दूसरा हमारे पास मॉसेस के बारे में। तो लिवरवर्ट्स और मॉसेस किसके उदाहरण हैं, ब्रायोफाइट्स के। अरे हरेंद्र जी, आप आवाज देंगे, आप चाहेंगे, आप बुलाएंगे तो जरूर आएंगे ना यार, हम तो यही हैं जोधपुर में, जिस जिस शाखा में, जिस ब्रांच में बुलाओगे आ जाएंगे यार, ऐसे प्यार से बुलाइएगा बस, ठीक है। तो अब नेक्स्ट चीज समझो, ब्रायोफाइट्स में ये दोनों उदाहरण तो हो गए, अब क्या-क्या लक्षण है लिवरवर्ट्स में। सबसे पहले तो उदाहरण याद रखना है। लिवरवर्ट्स में हमारे पास आता है रिक्सिया, लिवरवर्ट्स में हमारे पास आता है मर्केंशिया। तो लिवरवर्ट्स में रिक्सिया और मर्केंशिया उदाहरण है, ठीक है। अब लक्षण क्या-क्या याद रखने हैं। सबसे पहले इनका जो थैलस होता है वो अधरीय पृष्ठीय रूप से चपटा होता है, डॉर्सली वेंट्रली फ्लैटेंड है। इसका डायग्राम भी आपको दे रखा है एनसीईआरटी में। तो इनका जो थैलस है रिक्सिया मर्केंशिया का, वो अधरीय पृष्ठीय हिस्से पर चपटा होता है, फ्लैट होता है, बता दिया। फिर इनके अंदर जो मूलाभास होंगे भाई, राइजोइड्स, सारा खेल एक एक पॉइंट याद रखना। इनके राइजोइड्स जो हैं वो एक कोशिकीय या यूनिसेल्यूलर होते हैं। है एनसीईआरटी में पॉइंट, एक कोशिकीय और अशाखित हैं। तो राइजोइड्स या मूलाभास जो हैं वो यूनिसेल्यूलर और अनब्रांच्ड, यूनिसेल्यूलर और अनब्रांच्ड राइजोइड्स मिलेंगे आपको लिवरवर्ट्स में। दूसरा लक्षण। तीसरा लक्षण आपको ध्यान में रखना है, इनमें कायिक जनन वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन खंडन के द्वारा होगा। बिल्कुल इनमें वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कायिक जनन फ्रैगमेंटेशन के द्वारा होगा। और अलैंगिक जनन के लिए, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए जेमा कप्स होते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। लिवरवर्ट्स में अलैंगिक जनन। अरे बहुत बहुत धन्यवाद पी डब्ल्यू एन स्टार। यार देखो इतना ईमानदारी से और अच्छा मैसेज करते हो ना, बढ़िया लग रहा है ईमानदारी से। जब आप कहते हो कोटा से हो, वहां से पढ़ रहे हो और क्लास ले रहे हो तो बढ़िया है। तो मेरा उद्देश्य यही है बच्चों, और मेरी पूरी कोशिश ये है कि आपको जितना आसान तरीके से एनसीईआरटी करवा सकूं वो करवा दूं।
जेमा कप्स के लक्षण भी आपको याद रखने हैं बच्चों। जेमा कप्स आपको याद रखना है, बहुकोशिकीय होता है यानी मल्टी सेल्यूलर होता है, हरे रंग का होगा, ग्रीन है, और असेक्सुअल अलैंगिक कलिकाएं होती हैं। तीनों पॉइंट्स, हरी अलैंगिक बहुकोशिकीय कलिकाएं जो हैं वो है। अरे किशन जी बहुत बहुत धन्यवाद भाई। तो ये गेमा कप्स हैं और ये जेमा कप्स मुख्य पादप से अलग होता है और मुख्य पादप से अलग होकर नया पादप बना देता है। अरे क्या बात है भाई जाट जी, आप बेंगलोर से पढ़ रहे हैं, बहुत बढ़िया। हाँ जुनेद आलम जी बहुत बहुत धन्यवाद भाई, बढ़िया मेहनत करो, पढ़े रहो, पढ़ते रहो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट दो तीन चीजें क्या याद रखनी है बच्चों, नेक्स्ट चीज आपको ध्यान में रखनी है, मर्केंशिया जो है, मर्केंशिया जो होता है वो डाइशियस होता है, डाइशियस या जिसको यूनिसेक्सुअल कहते हैं, समझ रहे हो ना, नर और मादा अलग अलग होते हैं। मर्केंशिया का थैलस एनसीईआरटी में दे रखा है, मेल अलग दे रखा है, फीमेल अलग दे रखा है। तो नर और मादा अलग अलग हैं, मेल और फीमेल अलग अलग हैं, इसलिए मर्केंशिया डाइशियस या यूनिसेक्सुअल है। और रिक्सिया की ज्यादातर जातियां जो होती है ना बच्चों, वो एक लिंगाश्रयी मोनोइशियस होती हैं, लेकिन मर्केंशिया के बारे में आपको दे रखा है कि वो द्विलिंगाश्रयी या यूनिसेक्सुअल है, मेल और फीमेल अलग अलग है। फिर आपको ध्यान क्या रखना है बच्चों, रिक्सिया में आपको याद रखना है, रिक्सिया का जो बीजाणुद्भिद होता है, यानी रिक्सिया का जो स्पोरोफाइट है ना भाई, वो केवल कैप्सूल से बना है, उसमें केवल कैप्सूल है। अभी अपन ने देखा था बीजाणुद्भिद में तो फुट, सीटे और कैप्सूल भी होता है। फ्यूचर डॉक्टर जी आपका नाम बता दीजिए ना यार, इतने बढ़िया बढ़िया आप कमेंट्स करते हैं और काफी बार मैंने देखा है कि आप सही जवाब देते हो बेटा, तो जरूर आपका नाम बताइएगा, आपका नाम हम जरूर जानना चाहेंगे। फ्यूचर डॉक्टर तो आपके आगे लगे जीवन करता है, बढ़िया आप सेवा करें, बढ़िया आनंद से जीवन जिए और सब बढ़िया हो आपके जीवन में। तो नाम तो कैसे लें बेटा हम, फ्यूचर डॉक्टर तो हम आपको आगे बोलेंगे आगे चलकर जब आप बन जाएंगे। ठीक है भाई, चलो अब आपके पास केवल कैप्सूल से बना हुआ है तो सबसे सरल यानी सिंपलेस्ट बीजाणुद्भिद किसका होता है, रिक्सिया का। और एक पॉइंट और याद रखिएगा बच्चों, मर्केंशिया के अंदर, मर्केंशिया के अंदर बीजाणु प्रकीर्णन के लिए, स्पोर डिस्पर्सल के लिए क्या पाए जाते हैं, इलेटर्स। ये आर्द्रग्राही कोशिकाएं होती हैं समूह, और ये बीजाणु प्रकीर्णन में काम करता है। अच्छा मानसी जी, बहुत बहुत बधाई हो भाई आपको, बढ़िया तरीके से मेहनत करिए आप, और बिल्कुल जिस दिन रिजल्ट आपका बढ़िया आ जाए, जिस दिन आप नंबर क्लियर कर जाए ना नीट में, ऐसा मिठाई का डब्बा जरूर भिजाइएगा। तो मिठाई का डब्बा हमें मिलेगा तो फिर हमको दुआएं भी आपके पास आ जाएंगी, ठीक है, जरूर भेजिएगा।
कह सकते हैं अनिल जी बिल्कुल। तो अब आपके पास ये सारे लक्षण लिवर वर्ड्स के बता दिए मैंने आपको जो ध्यान में रखने हैं। स्पोर डिस्पर्सल के लिए या बीजाणु प्रक्रियण के लिए इलेटर्स हैं, थैलस, मूलाभास, कायिक जनन, अलैंगिक जेमा कप्स, रिक्सिया, ये सारे पॉइंट्स हमने देख लिए। अब किसकी बात करेंगे? मॉसेस की। अब यहां जगह नहीं है, मॉसेस के लिए मैं आगे ले लेता हूं पॉइंट। तो अब मैंने यहां पर ले लिया मॉसेस। अब मॉसेस के बारे में आपको क्या-क्या ध्यान में रखना है। एक तो ये विकसित ब्रायोफाइट्स हैं, मतलब डेवलप्ड ब्रायोफाइट्स, एडवांस्ड ब्रायोफाइट्स कौन से होते हैं जो विकसित हैं, वो आपके पास मॉसेस हैं। पहला अंतर तो होगा कि इनका जो मूलाभास है बच्चों, राइजोइड्स हैं, इनके जो मूलाभास हैं वो अब बहुकोशिकीय और शाखित हो जाएंगे, बहुकोशिकीय और शाखित होंगे, यानी मल्टी सेल्यूलर और ब्रांच्ड हैं। मॉसेस के राइजोइड्स, यही उदाहरण है बच्चों आपको। तो मॉसेस का जो मूलाभास या राइजोइड्स हैं वो बहुकोशिकीय, मल्टी सेल्यूलर और ब्रांच्ड होंगे, ये भी आपको ध्यान में रखना है। फिर नेक्स्ट क्या लक्षण याद रखना है मॉसेस के अंदर भाई? मॉसेस में गेमीटोफाइट जो होता है, मॉसेस का जो गेमीटोफाइट होगा ना बच्चों, युग्मकोद्भिद, वो दो अवस्थाएं होती हैं उसकी। गेमीटोफाइट या युग्मकोद्भिद की दो अवस्थाएं होती हैं, एक तो जिसे हम कहते हैं प्रोटोनिमा और दूसरी जिसे हम कहते हैं लीफी स्टेज। एनसीईआरटी में ये दोनों पॉइंट्स हैं, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। क्या-क्या याद रखोगे? पहली चीज आपको ध्यान में रखना है, जो गेमीटोफाइट है, मॉसेस के युग्मकोद्भिद की दो अवस्थाएं हैं, तो प्रोटोनिमा और लीफी स्टेज दोनों अगुणित हैं, इसका मतलब दोनों गेमीटोफाइट अवस्था है। अब आप प्रोटोनिमा में क्या अवस्था देखो भाई, प्रोटोनिमा रेंगती हुई अवस्था होती है, रेंगती हुई मतलब क्रीपी अवस्था है, तंतुमय होती है और हरी है। तो रेंगती हुई तंतुमय हरी संरचना प्रोटोनिमा होती है, और इस प्रोटोनिमा में या तो खंडन होगा या मुकुलन होगा। खंडन आप समझ गए, फ्रैगमेंटेशन, मुकुलन का मतलब है बडिंग। तो बडिंग या खंडन से ये लीफी स्टेज बनाएगा। लीफी स्टेज का मतलब है अब इसमें पत्तियां होंगी, ये सीधी होगी, सीधी का मतलब अपराइट, ये रेंगती भी नहीं है बच्चों। प्रोटोनिमा तो जमीन पे रेंगती हुई अवस्था है, लेकिन लीफी स्टेज सीधी अवस्था होगी। सीधी अवस्था अपराइट है और इस पर लैंगिक अंग होंगे, इनमें लैंगिक अंग, लैंगिक अंग मतलब एंथरीडिया और आर्कीगोनिया जो थे ना, सेक्स ऑर्गन्स, वो किस अवस्था में मिलेंगे? लीफी स्टेज पर। तो गेमीटोफाइट मॉसेस की गेमीटोफाइट में दो अवस्थाएं हैं, दोनों अवस्थाएं मैंने आपको बता दी। रेंगती हुई तंतुमय कौन सी है? प्रोटोनिमा। इसमें खंडन फ्रैगमेंटेशन होगा, मुकुलन होगा, फिर ये लीफी अवस्था बनाएगी। ये सीधी अवस्था है, पत्तियां इसमें निकल जाएंगी और इस पे एंथेरिडिया आर्कीगोनिया प्रेजेंट होंगे। फिर मॉसेज में नेक्स्ट पॉइंट क्या याद रखना है, मॉसेज का जो बीजाणुद्भिद है वो लिवरवर्ट से बेहतर होगा, विकसित होगा। तो बीजाणुद्भिद जो है टू एन, वो किसमें विभाजित है? फुट, सीटे और कैप्सूल में, ठीक है। फिर एनसीईआरटी में दे रखा है मॉसेस के अंदर जो बीजाणु प्रकीर्णन होता है, जो स्पोर डिस्पर्सल होता है, वो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है मोर इलेबोरेट है। मोर इलेबोरेट का मतलब है अधिक विकसित है। और उसके अंदर आप पॉइंट लिखना चाहो तो लिख सकते हो, पेरिस्टोमियल दंत पाए जाते हैं। देखो मर्केंशिया में बीजाणु प्रकीर्णन के लिए क्या होता है? बीजाणु मतलब जब हम लिवरवर्ट्स की बात कर रहे हैं, लिवरवर्ट्स में मर्केंशिया था, मर्केंशिया में इलेटर्स होते हैं जो बीजाणु प्रकीर्णन में काम करते हैं। यहां पर उससे बेहतर लक्षण है, उससे बेहतर पेरिस्टोमियल टीथ होते हैं जो बीजाणु प्रकीर्णन में काम करते हैं। तो स्पोर डिस्पर्सल अधिक विकसित होगा मॉसेज में, यह पॉइंट दे रखा है भाई। हाँ लिख लो बेटा। श्रवण जी ठीक ही आ रहे हैं बेटा, 180 में से 170 नंबर आ रहे हैं तो बढ़िया कर रहे हो बेटा। हाँ स्क्रीनशॉट ले लो बेटा इसका बिल्कुल। तो ये मॉसेज के लक्षण है। फिर उदाहरण, आ, सिमरन जी लिवरवर्ट्स में बीजाणुद्भिद होगा ना बेटा, लेकिन इतना विकसित नहीं होगा। जैसे मर्क, रिक्सिया के अंदर केवल बीजाणुद्भिद में कैप्सूल ही है बेटा, फुट और सीटें तो है ही नहीं। करा देंगे आशीष जी, बिल्कुल करा देंगे बेटा, ठीक है। अब आ जाओ, अब मॉसेज में उदाहरण आपको क्या-क्या ध्यान में रखने हैं। तो मॉसेज में आपके पास स्फैग्नम आता है, जिसको पीट मॉस या बॉग मॉस कहते हैं अपन।
फिर इसमें आपके पास पॉलीट्राइकम आता है जिसको हेयर कैप मॉस कहते हैं। फिर आपके पास इसमें पॉलीट्राइकम हो गया, स्फेगनम हो गया, फ्यूनेरिया। फ्यूनेरिया को हम रोप कॉर्ड मॉस कहते हैं। सही। अब इसमें क्या-क्या पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं भाई? इसमें याद रखना है स्फेगनम का एक तो ईंधन के रूप में यूज होता है, ये इसका जीवाश्म ईंधन के रूप में यूज होता है। दूसरा, इसमें जल अवशोषण क्षमता बेहतर होती है, जल अवशोषण क्षमता, वाटर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी ज्यादा होती है, इसलिए इसको पैकिंग मटेरियल के रूप में यूज करते हैं। ट्रांसशिपमेंट में, है ना, शिप में जो समुद्री जहाज से जो पदार्थ जाते हैं उसके लिए पैकिंग मटेरियल के रूप में किसे यूज किया जाता है? स्फैग्नम में, और उसके ईंधन के रूप में भी यूज करते हैं। फिर आपको याद रखना है इसके अलावा जो मॉसेज होती हैं वो अनुक्रमण में काम करती हैं। इकोलॉजिकल सक्सेशन होता है, अनुक्रमण या इकोलॉजिकल सक्सेशन में लाइकेन्स के साथ-साथ ये पायनियर जातियां होती हैं, तो ये पायनियर स्पीशीज का रूप काम करती हैं। दूसरा फूड, ये भोजन के रूप में काम करती हैं। किसके लिए? काफी शाकाहारी स्तनधारी होते हैं, कुछ एनिमल्स होते हैं, उनके लिए भोजन के रूप में भी मॉसेस काम करता है। तो लेकिन एनसीईआरटी में पॉइंट दे रखा है, बाकी सारे plants की अगर हम बात करें बच्चों, मतलब हम algae की बात करें या ब्रायोफाइट्स की बात करें, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म्स, उनमें से तुलनात्मक रूप से सबसे कम आर्थिक महत्व ब्रायोफाइट्स का है। बाकी सारे पादपों में से, बाकी सारे plants में से सबसे कम आर्थिक महत्व किसका होगा? ब्रायोफाइट्स का होगा। आ गई बात सबको समझ में भाई? ये ब्रायोफाइट्स के लक्षण सबको क्लियर हैं? एक बार जरा कमेंट करके बता दो यहां तक सबको क्लियर है। algae और ब्रायोफाइट्स हमने कर लिया भाई, आधा जो पोर्शन है इस चैप्टर का हमने कर लिया है। अब हम टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स की बात करने वाले हैं। क्लियर है यहां तक सबको? चलो भाई बहुत बढ़िया, आ जाओ। फिर हमारे पास अब हम किसकी बात करेंगे? टेरिडोफाइटा की।
अब हम किसकी बात करने वाले हैं? टेरिडोफाइटा की। अरे मगनलाल जी क्या हाल है आपके? बढ़िया। चलो बच्चों अब टेरिडोफाइटा में आ जाओ। अब टेरिडोफाइटा की बात करें तो वही सबसे पहला पॉइंट तो आवास पर आएगा। अब आवास टेरिडोफाइट्स की बात करें तो है तो ये स्थलीय पादप सैंडी सॉइल में पाए जाते हैं, ठीक है, सैंडी सॉइल में पाए जाते हैं, स्थल में पाए जाते हैं, लेकिन इनका जो युग्मकोद्भिद होता है, इनका जो गैमेटोफाइट है ना, उसे पानी चाहिए, और इसके युग्मकोद्भिद को पानी चाहिए, इसलिए इनका वितरण, इसका जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन सीमित रहता है, ज्यादा नहीं फैल सकते। तो यहां पर आपको पॉइंट याद रखना है, इनके गैमेटोफाइट को यानी इनके युग्मकोद्भिद को किसकी आवश्यकता होती है? जल की आवश्यकता। यानी आपको ध्यान में रखना है, इन्हें भी, इन्हें भी निषेचन के लिए, फर्टिलाइजेशन के लिए जल चाहिए, और इस कारण इनका भौगोलिक वितरण, इस कारण इनका डिस्ट्रीब्यूशन, वितरण सीमित रहता है, हर जगह नहीं पाए जाते भैया। ऐसा नहीं है कि ये सब जगह मिल जाएंगे। टेरिडोफाइट्स आपको सैंडी सॉइल में मिलेंगे, लेकिन इसके आसपास पानी जरूर होना चाहिए। आसपास जल क्यों चाहिए? आसपास जल इसलिए चाहिए क्योंकि इनके गैमेटोफाइट को क्या चाहिए? जल। निषेचन के लिए इनको जल चाहिए, इसलिए इनका भौगोलिक वितरण सीमित रहता है। यह एनसीईआरटी में पॉइंट है। फिर टेरिडोफाइट्स कहां कहां यूज होते हैं? बिल्कुल सही, सजावट में यूज होते हैं, इनका यूज ऑर्नामेंटल यूज होता है, औषधियों के रूप में यूज होते हैं, मेडिसिनल यूज होता है, और ये मृदा को बांध के रखते हैं, सॉइल बाइंडर्स के रूप में यूज होते हैं। तो ये आर्थिक महत्व भी एनसीईआरटी में दे रखा है। आपने देखा होगा रेस्टोरेंट में, होटल्स में फर्न्स को सजाया जाता है, तो सजावट के रूप में ये टेरिडोफाइट्स यूज होते हैं, औषधियां इनसे मिल सकती हैं और सॉइल को बांधे रखने में काम करते हैं। फिर टेरिडोफाइट सबसे पहले पादप हैं, सबसे फर्स्ट प्लांट्स जिनमें संवहनीय उत्तक आ जाता है। सबसे पहले प्लांट जिनमें संवहनीय उत्तक, संवहनीय उत्तक मतलब इनमें सबसे पहले वैस्कुलर टिश्यूज आ जाती हैं। तो सबसे पहले पादप जिनमें वैस्कुलर टिश्यूज आती हैं, इन्हें ही कहते हैं वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स। क्रिप्टोगैम्स का मतलब मैंने बता दिया था, बीज नहीं है, लेकिन वैस्कुलर टिश्यूज सबसे पहले इनमें आ गई, संवहनीय पादप इनमें सबसे पहले आ गए। लेकिन इनमें जाइलम है यानी फ्लोएम है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, जाइलम में वेसल्स नहीं है भाई, केवल ट्रैकीड्स होते हैं। आप समझ गए, ट्रैकीड्स होंगे।
तो इनमें वाही, वाहिनिकाएं तो हैं लेकिन वेसल्स नहीं है, और फ्लोएम में सहायक कोशिकाएं, कंपेनियन सेल्स नहीं होते, तो इसीलिए इन पादपों को हम ट्रैकियोफाइटा कहते हैं। अब आप समझ गए ट्रैकियोफाइटा क्यों कह रहे हैं आपको। ट्रैकियोफाइटा का मतलब इनमें केवल ट्रैकीड्स हैं, वाहिनिकाएं हैं, इनमें वाहिकाएं, वेसल्स नहीं हैं। वेसल्स केवल आवृत बीजियों में होते हैं। वेसल्स यानी जाइलम में वाहिकाओं की उपस्थिति, जाइलम में वेसल्स की उपस्थिति एंजियोस्पर्म्स का लक्षण होता है। तो वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स हम टेरिडोफाइट्स को कहेंगे, ये बात हो गई। अब टेरिडोफाइट की खासियत क्या है? अब टेरिडोफाइट को जब आप देखते हो, जब आप इन्हें देखते हो तो इनकी जो मेन प्लांट बॉडी है, बिल्कुल उसमें तने, जड़, पत्तियां सब दिखाई देंगी आपको। तने, जड़ और पत्तियां सब दिखाई देंगी। मेन प्लांट बॉडी टेरिडोफाइट्स की वो डिप्लॉइड होती है, द्विगुणित बीजाणुद्भिद। अब इनकी मुख्य काय, जो किराएदार था ना ब्रायोफाइट्स में, भाई ब्रायोफाइट्स में ये किराए पे रहता था बेचारा, क्योंकि मकान तो युग्मकोद्भिद का था। लेकिन अब जैसे जैसे जैव विकास हुआ, जैसे जैसे एवोल्यूशन हुआ, स्पोरोफाइट ने अपना मकान बना लिया। टेरिडोफाइट्स में, जिम्नोस्पर्म्स में, एंजियोस्पर्म्स में मुख्य मकान, मुख्य प्रभावी अवस्था कौन सी है? बीजाणुद्भिद है। और ये किसमें डिवाइडेड है? तने, जड़ और पत्तियों में। स्टेम, रूट, लीव्स सब द्विगुणित हैं। तो टेरिडोफाइट्स को जब आप देखते हो किसी भी टेरिडोफाइट को, तो उसमें तने, जड़ और पत्तियां दिखती हैं, इसका मतलब वो डिप्लॉइड है। अब एनसीईआरटी में क्या-क्या पॉइंट याद रखने हैं। तना जो है वो राइजोम कहलाता है बच्चों, वो सीधा भी हो सकता है, रेंगता हुआ भी हो सकता है। रूट्स जो हैं, जड़ जो होती है उसमें अपस्थानिक जड़ें होती हैं मेनली। मेनली प्राथमिक जड़ जो होती है बच्चों वो तो अल्पकालिक, कुछ ही समय तक रहती हैं। मुख्य रूप से कौन सी जड़ें होती हैं? अपस्थानिक जड़ें, एडवेंटिशियस रूट्स। और पत्तियां या तो छोटी होंगी या बड़ी होंगी। बड़ी पत्तियों को कहते हैं मैक्रोफाइलस, ये एनसीईआरटी में है, इसका उदाहरण है फर्न। और छोटी पत्तियां किसमें मिलेंगी? सेलेजिनेला में। भाई देखो एनसीईआरटी अगर साथ लेके बैठे हो तो अंडरलाइन भी करते रहना, सब बता रहा हूं यहां पर। तो हमारे पास छोटी पत्तियां और बड़ी पत्तियां, बड़ी पत्तियां मैक्रोफाइलस फर्न्स में होंगी, छोटी पत्तियां सेलेजिनेला में होंगी। प्रमुख जड़ें जो प्राथमिक जड़ें होती हैं वो तो नष्ट हो जाती हैं, प्राइमरी रूट्स, और उसके स्थान पर अपस्थानिक जड़ें या एडवेंटिशियस रूट्स आ जाता है। क्लियर है बात सबको? <coughs> हाँ सुमरन जी बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये तो पहले नाम दे रखा है बेटा, इसलिए ब्रायोफाइट्स को पहले कह रखा है। एब्सेंट है भाई, कंपेनियन सेल्स जो हैं वो क्रॉस का मतलब नहीं होते बेटा। जहां पर मैंने क्रॉस लिखा है ना, क्रॉस का मतलब वो एक्स नहीं है, वो क्रॉस है मतलब नहीं है। तो अब टेरिडोफाइट्स में अब नई चीज बच्चों याद रखनी है, यहां तक तो क्लियर है। स्क्रीनशॉट इसका ले लो आप, स्क्रीनशॉट बड़ा ले लो इसका, फिर हम आगे देखते हैं इनको। तो अब हमारे पास नेक्स्ट जब हम बात करते हैं टेरिडोफाइट्स की, तो टेरिडोफाइट्स दो तरह के होते हैं भाई यहां पर। एक तो होमोस्पोरस जिसे हम कहते हैं समबीजाणु, और दूसरे हमारे पास होते हैं हेटेरोस्पोरस। हेटेरोस्पोरस जिसे हम कहते हैं विषम बीजाणु। तो दो तरह के टेरिडोफाइट्स अब आपको मिलेंगे, दो कौन कौन से, होमो और हेटेरो। ज्यादातर ये इंपॉर्टेंट है, ज्यादातर अधिकांश टेरिडोफाइट्स, अधिकांश टेरिडोफाइट्स होमोस्पोरस होते हैं। यहां पर आप याद रखना सारी शैवाल और सारे ब्रायोफाइटा ये भी सारे होमोस्पोरस होते हैं। होमोस्पोरस का मतलब है एक ही तरह के बीजाणु बनते हैं। तो ज्यादातर टेरिडोफाइट्स, शैवाल, ब्रायोफाइट्स सब में एक ही तरह के बीजाणु बनते हैं, सारे होमोस्पोरस हैं। पहली बार कुछ टेरिडोफाइट्स में, कुछ टेरिडोफाइट्स में विषम बीजाणुता देखी जाती है। पहली बार कुछ टेरिडोफाइट्स क्या देखते हैं या कुछ टेरिडोफाइट्स में क्या देखा जाता है, विषम बीजाणुता। कौन कौन से हैं इसको शॉर्ट में याद रखना है बच्चों, एम्स से। देखो एम्स की स्पेलिंग अलग है, तो A I M double S, AIM से आप क्या याद रख सकते हो, विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स कौन कौन से हैं, एजोला, आइसोइटीज, मार्सेलिया, सेलेजिनेला और सेल्विनिया। तो ये आपके पास पांच, पांच आपके पास विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स के उदाहरण आपको याद में रखने हैं, Azolla, Isoetes, Marsilea, Selaginella, Salvinia. बाकी ज्यादातर सुन लो, ज्यादातर जो होमोस्पोरस टेरिडोफाइट्स होंगे ज्यादातर। आरती जी बेटा येलो लाइन कैसे हट बेटा, मेरे को तो हमको दिख नहीं रहा है बेटा, हमको तो बोर्ड दिख रहा है और अब मेरे ख्याल से वो हट भी गई होगी।
तो आपके पास सारी शैवाल, सारे ब्रायोफाइट्स और ज्यादातर टेरिडोफाइट्स होमोस्पोरस हैं। ये विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स के एग्जाम्पल्स हैं। अब इसका मतलब है बच्चों, जब हम जीवन चक्र की बात करेंगे तो दो चीजें हैं। ज्यादातर टेरिडोफाइट्स तो होमोस्पोरस हैं, पहले इनकी बात करेंगे, और इनकी बात करने के बाद हम किसकी बात करेंगे? हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स की। तो पहले तो हम किसकी बात करने वाले हैं? होमोस्पोरस टेरिडोफाइट्स। तो यहां पर मैंने ले लिया समबीजाणु टेरिडोफाइट्स, यानी होमोस्पोरस टेरिडोफाइट्स हैं। अब होमोस्पोरस टेरिडोफाइट्स जो हैं उसमें आपको क्या मिलेगा? बीजाणुद्भिद या स्पोरोफाइट। इसकी जो मुख्य पादप काय है, डोमिनेंट है, वो स्पोरोफाइट है, जो किसमें? तने, जड़ और पत्ती में विभेदित है। सही बात है। अब देखो बच्चों, यहां पर ये जो पत्तियां हैं, इन पत्तियों को आप स्पोरोफिल्स कह सकते हो। आप समझ गए, पत्तियों को क्या कह सकते हैं? स्पोरोफिल्स, क्योंकि पत्तियों पर बीजाणु बनेंगे और क्योंकि पत्तियों पर बीजाणु बनते हैं इसलिए उसको स्पोरोफिल्स कह सकते हैं। फिर ये स्पोरोफिल्स किसके अंदर बनेंगे? ये बीजाणुधानी यानी स्पोरेंजिया के अंदर। ये स्पोरोफिल्स के साथ क्या मिलेगा? स्पोरेंजिया या बीजाणुधानी, और इनमें अर्धसूत्री विभाजन होगा, और इनमें अर्धसूत्री विभाजन से क्या बनेंगे? बीजाणु बनेंगे। इनके अर्धसूत्री विभाजन से आपको क्या मिलेंगे? बीजाणु। अब ये जो बीजाणु है इनका होगा अंकुरण, और इनके अंकुरण से बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई, प्रोथैलस। क्या बनेगा? प्रोथैलस। प्रोथैलस क्या है? प्रोथैलस ही तो युग्मकोद्भिद है, यही तो आपके पास युग्मकोद्भिद। तो टेरिडोफाइट्स का युग्मकोद्भिद क्या कहलाएगा? प्रोथैलस। मुख्य अवस्था तो यह है, मुख्य प्रभावी अवस्था तो स्पोरोफाइट है, लेकिन युग्मकोद्भिद जो बन रहा है वो स्वतंत्र जीवी है। ठीक है, अलग से मकान लेकर रहेगा भाई, अलग से कमरा लेके कह दो, स्वतंत्र जीवन है इसका, स्वतंत्र जीवी है और प्रकाश संश्लेषी है और बहुकोशिकीय है। ये सारे लक्षण याद रखने हैं भाई, किसके? प्रोथैलस के। तो बीजाणु से, बीजाणु से जो युग्मकोद्भिद बनेगा किसमें बनेगा? समबीजाणु टेरिडोफाइट्स। समबीजाणु टेरिडोफाइट्स का युग्मकोद्भिद प्रोथैलस कहलाता है।
बहुकोशिकीय मल्टी सेलुलर होगा, मल्टी सेलुलर होगा, अलग से रहेगा, स्वतंत्र जीवी है, खुद अपना भोजन बनाएगा, प्रकाश संश्लेषी है और ये युग्मकोद्भिद है। तो युग्मकोद्भिद है तो इस पर क्या बनेगा भाई? इस पे वही नर लैंगिक अंग बनेंगे, एंथरीडिया बनेंगे नर लैंगिक अंग, और मादा लैंगिक अंग बनेंगे आर्कीगोनिया। तो नर लैंगिक अंग और मादा लैंगिक अंग बनेंगे। फिर नर लैंगिक अंग से क्या बनेगा? नर युग्मक बनेगा, एंथरोजॉइड, और यहां पर मादा युग्मक बनेगी अंडकोशिका। फिर इनका निषेचन होगा, बिल्कुल वही जूडियोगेमी। निषेचन के लिए जल चाहिए, मैंने बताया था, जूडियोगेमी, और इससे आपके पास क्या बन जाएगा? जाइगोट या युग्मनज। और ये जाइगोट या युग्मनज किसमें विकसित होगा? स्पोरोफाइट में। अरे आशीष जी बहुत बहुत धन्यवाद यार, आपको बढ़िया लग रहा है, सीखने को मिल रहा है, और हमें क्या चाहिए जीवन से, बढ़िया। <clears throat> तो आपके पास ये समबीजाणु टेरिडोफाइट्स है, मुख्य अवस्था प्रभावी अवस्था स्पोरोफाइट है, लेकिन प्रोथैलस भी बेचारा कुछ समय तक रहता है। अच्छा, अल्पकालिक और लिख सकते हो, एनसीईआरटी में यह भी लिखा हुआ है, ये कुछ ही समय के लिए जीवित रहेगा ना, तो शॉर्ट लिव्ड है यानी अल्पकालिक है। लेकिन इस जीवन चक्र को भी हैप्लोडिप्लॉन्टिक कहते हैं। तो ब्रायोफाइट्स हो, टेरिडोफाइट्स हो, दोनों का जीवन चक्र हैप्लोडिप्लॉन्टिक है। फर्क क्या है? ब्रायोफाइट्स में मकान किसका था? ब्रायोफाइट्स में प्रभावी अवस्था युग्मकोद्भिद गेमिटोफाइट था, और किराए पर कौन रह रहा था? बीजाणुद्भिद, बेचारा उसी पे रह रहा था, उसी से भोजन ले रहा था। लेकिन टेरिडोफाइट्स में मकान किसने बना लिया? टेरिडोफाइट्स में मुख्य प्रभावी अवस्था बीजाणुद्भिद, लेकिन अलग से रूम लेकर कुछ समय तक कौन रह रहा है? प्रोथैलस युग्मकोद्भिद गेमिटोफाइट। ठीक है भाई, स्क्रीनशॉट लेना है बिल्कुल ले लीजिए भाई, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अरे बढ़िया विजय जी, बहुत बहुत बढ़िया। <clears throat> अब देखो बच्चों, अब हम बात किसकी करेंगे? ये तो समबीजाणु टेरिडोफाइट्स की बात की, लेकिन सारे टेरिडोफाइट्स तो समबीजाणु नहीं है। ज्यादातर टेरिडोफाइट्स होमोस्पोरस हैं, ज्यादातर टेरिडोफाइट्स समबीजाणुता दर्शाते हैं, लेकिन कुछ टेरिडोफाइट्स विषम बीजाणु भी होते हैं। तो अब उसकी बात करेंगे। अब हम किसकी बात करेंगे? विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स की।
तो अब हम किसकी बात करेंगे? विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स यानी हेटेरोस्पोरोफाइट्स। अब विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स में आपको ध्यान में रखना है, दो अलग अलग तरह के बीजाणु बनेंगे भाई। फर्क क्या है? इनमें दो अलग अलग तरह के बीजाणु बनते हैं। एक बनते हैं बच्चों माइक्रोस्पोर, जिसे कहते हैं लघु बीजाणु, और दूसरे बनते हैं हमारे पास मेगास्पोर्स, जिसे हम कहते हैं गुरु बीजाणु। तो विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स की बात हो रही है, तो हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स की बात हो रही है, तो दो तरह के बीजाणु हैं, लघु या गुरु बीजाणु की बात हो रही है। अब यहां पर जो लघु बीजाणु है, लघु बीजाणु किसका निर्माण करेंगे? नर युग्मकोद्भिद का। किसका निर्माण करेंगे? नर युग्मकोद्भिद या मेल गैमीटोफाइट। और गुरु बीजाणु जो हैं वो किसका निर्माण करेंगे? मादा युग्मकोद्भिद। तो आपको यही इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि आप जब हम विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स की बात कर रहे हैं, विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स में दो अलग-अलग तरह के बीजाणु बनते हैं, गुरु और लघु। और लघु बीजाणु नर युग्मकोद्भिद बनाएगा, गुरु बीजाणु मादा युग्मकोद्भिद बनाएगा। इसका मतलब, इसका मतलब विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स में प्रोथैलस नहीं बनेगा भाई, यही तो खेल है। विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स हैं यानी सेलेजिनेला है, सेल्विनिया है, एनसीईआरटी में तो दो ही हैं, इनमें आपको ध्यान में रखना है प्रोथैलस नहीं बनेगा भाई। प्रोथैलस तो युग्मकोद्भिद था, वो केवल सम बीजाणु टेरिडोफाइट्स में बनता है। इसका मतलब जो विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स हैं, हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स हैं, उसमें प्रोथैलस नहीं बनता, उसमें नर और मादा युग्मकोद्भिद अलग-अलग होंगे। आ गई बात सबको समझ में? तो प्रोथैलस किसमें नहीं बनता? विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स में। लेकिन अब इसका फायदा क्या है सर? ये दो अलग-अलग युग्मकोद्भिद बन रहे हैं, दो अलग-अलग तरह के बीजाणु बन रहे हैं, इससे हम बीज प्रवृत्ति के लिए जरूरी है, सीड हैबिट के लिए जरूरी है। और सीड हैबिट का मतलब है बीज प्रवृत्ति सबसे पहले किसमें देखी जाती है? विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स में।
तो जो हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स हैं, जो विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स हैं, इनमें सबसे पहली बार, सबसे पहले क्या देखा जाता है? सीड हैबिट। याद रखना बच्चों, बीज प्रवृत्ति है, सीड नहीं बन रहा है। सीड तो जिम्नोस्पर्म्स में बनेगा, लेकिन बीज प्रकृति सबसे पहले किसमें आएगी? बीज प्रकृति कह दो, बीज प्रवृत्ति कह दो, सबसे पहले हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स में। बीज जिम्नोस्पर्म्स में बनेंगे, लेकिन बीज प्रवृत्ति सबसे पहले इसमें आएगी। और इसके लिए दो लक्षण क्या जरूरी है भाई? बीज प्रकृति सीड हैबिट के लिए क्या आवश्यकता, रिक्वायरमेंट क्या है? बीज प्रवृत्ति के लिए दो रिक्वायरमेंट है। एक तो अपन ने देख ही लिया, विषम बीजाणुता जरूरी है। जब तक विषम बीजाणु नहीं बनेंगे, जब तक दो अलग-अलग बीजाणु नहीं बनेंगे, तब बीज प्रकृति कैसे आएगी? और दूसरा है अंतः बीजाणु अंकुरण। अंतः बीजाणु अंकुरण, इसका मतलब क्या है भाई कि जो मादा युग्मकोद्भिद है, जो फीमेल गैमेटोफाइट है, ये पेरेंट स्पोरोफाइट से जुड़ी रहती है। सही है ना? अब इसमें जो मादा युग्मकोद्भिद है, फीमेल गैमेटोफाइट का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं है, अब वो पेरेंट स्पोरोफाइट से जुड़ेगी और जो युग्मनज का विकास है वो युग्मनज का विकास इसके भीतर ही होगा। युग्मनज का विकास भी इसके भीतर ही होगा। तो ये पॉइंट याद रखना है। क्या-क्या दोनों पॉइंट्स एनसीईआरटी में दे रखे हैं, ध्यान से सुन लेना। जितने भी विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स हैं, हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स में सबसे पहले बीज प्रकृति देखी जाती है, यानी सेलेजिनेला सेल्विनिया में सबसे पहले बीज प्रकृति देखी जाती है। बीज प्रकृति के लिए क्या-क्या आवश्यकता है? विषम बीजाणुता का होना और एंडोस्पोरिक जर्मिनेशन का होना। बिल्कुल मानसी जी, शाबाश। फिर अब उदाहरण की बात कर ले बच्चों इसमें। अब टेरिडोफाइट्स जो हैं उनको चार वर्गों में विभाजित करा गया है। तो टेरिडोफाइट्स में चार वर्ग हैं भाई। कौन कौन से चार वर्ग हैं हमारे पास? पहला आता है साइलोप्सिडा, दूसरा आता है लाइकोप्सिडा, तीसरा आता है स्फेनोप्सिडा, चौथा आता है टेरोप्सिडा, या जिसको हम कह सकते हैं फिलिसिनी। तो ये आपके पास चार वर्ग हैं, ये चार वर्ग टेरिडोफाइट्स के। इसमें उदाहरण याद रख लेना बच्चों, साइलोप्सिडा सबसे प्राचीन है, सबसे पुराना है, इसका उदाहरण साइलोटम। साइलोटम याद रखना है, जीवित जीवाश्म होता है। जीवित जीवाश्म का मतलब है लिविंग फॉसिल। इसका बात आप समझ गए होंगे। जीवित जीवाश्म का मतलब है कि है तो जिंदा, है तो ये जीवित, लेकिन इसमें जैव विकास नहीं हो रहा, इसमें अब कोई नए लक्षण नहीं आ रहे, इनमें एवोल्यूशन अब बंद हो गया है, तो पुराने लक्षण ही देखे जाते हैं। फिर लाइकोप्सिडा में हम आते हैं क्लब मॉसेस। क्लब मॉसेस जो लाइकोप्सिडा में आते हैं, इसमें उदाहरण हो गया लाइकोपोडियम, इसमें उदाहरण हो गया सेलेजिनेला। और इनमें आपको याद रखना है बच्चों, शंकु बनते हैं। इनमें आपको क्या देखने को मिलेंगे? शंकु या कोन्स। अब ये शंकु, कोन्स या स्ट्रोबिलस क्या होते हैं? हमने कहा था ना, बीजाणु वाली पत्तियां क्या होती हैं? स्पोरोफिल्स। बीजाणु वाली पत्तियां जो हैं वो स्पोरोफिल्स होती हैं। वो सारी बीजाणु वाली पत्तियां, वो सारी स्पोरोफिल्स इकट्ठे होकर, वो सारे स्पोरोफिल्स एकत्रित होकर क्या बनाते हैं? शंकु बनाते हैं। फिर स्फेनोप्सिडा में घोड़े की पूंछ वाले आते हैं टेरोडिफ, हॉर्स टेल्स, और इसका सबसे कॉमन उदाहरण इक्विसेटम। एनसीईआरटी में इसका डायग्राम भी दे रखा है भाई। एनसीईआरटी में सेलेजिनेला का डायग्राम भी है, एनसीईआरटी में इक्विसेटम का डायग्राम भी है, घोड़े की पूंछ जैसा दिखता है। इसमें भी आपको शंकु मिलेंगे, शंकु इक्विसेटम में भी मिलेंगे। और फर्न्स वाला समूह, सबसे बड़ा समूह जो टेरिडोफाइट्स का होता है वो है टेरोप्सिडा। इसमें आपके पास टेरिस आता है, ड्रायोप्टेरिस आता है, टेरिडियम आता है, चलता हुआ फर्न जिसे हम कहते हैं एडिएंशियम आता है, सबसे इंपॉर्टेंट एजोला, एजोला जिसको हम जैव उर्वरक भी कहते हैं भाई। एजोला को जैव उर्वरक क्यों कहते हैं? क्योंकि एजोला के साथ एनाबीना जो नाइट्रोजन स्थिर करने वाली नील हरित शैवाल है वो पाई जाती है। तो एनाबीना नाइट्रोजन फिक्स करने वाली ब्लू ग्रीन algae है, और उस ब्लू ग्रीन algae या एनाबीना एजोला के साथ सहजीविता दर्शाती है, इसलिए इसको जैव उर्वरक या बायो फर्टिलाइजर भी कहते हैं। तो ये सारे आपको टेरिडोफाइट्स के उदाहरण ध्यान में रखने हैं भाई।
ठीक है। आशीष जी, एंजियोस्पर्म का जीवन चक्र बेटा मैंने NCERT page by page series में बता दिया है बेटा। पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन वाला चैप्टर है, वो एंजियोस्पर्म का ही है। NCERT page by page series में मैंने वो करवा दिया है बेटा। यहां पे पादप जगत में हम जिम्नोस्पर्म्स तक ही पढ़ेंगे। ठीक है भाई, तो ये हमारे पास टेरिडोफाइट्स की बात हमने कर ली है। अब स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका फटाफट, और फिर हम लोग जिम्नोस्पर्म्स भी चालू कर देते हैं, जिम्नोस्पर्म्स भी देख लेंगे। ठीक है भाई, अब हमारे पास नेक्स्ट किसकी बात करेंगे, हम बात करेंगे जिम्नोस्पर्म्स की, अनावृत बीजी की। ठीक है भाई, अब हम किसकी बात कर रहे हैं? <clears throat> जिम्नोस्पर्म्स की अब हम बात कर रहे हैं। तो अब हमारे पास जिम्नोस्पर्म्स में क्या-क्या ध्यान में रखना है भाई, आ जाओ एक-एक करके। सबसे पहले जिम्नोस्पर्म्स को हम कहते हैं फैनेरोगैम्स। फैनेरोगैम्स इसलिए कहते हैं बच्चों क्योंकि अब इनमें बीज बनते हैं, और बीज वाले पादप जितने भी होते हैं जिसमें बीज पाए जाते हैं उसको हम क्या कहते हैं, फैनेरोगैम्स। तो बीज वाले पादप कौन से हो गए, फैनेरोगैम्स हैं। लेकिन इनमें, इनमें आपको याद रखना है अंडाशय यानी ओवरी नहीं पाई जाती भाई। तो अंडाशय या ओवरी नहीं है तो हम इनको नग्न बीज वाले पादप कहते हैं, या हम नेकेड सीड या ओव्यूल्स कहते हैं। क्योंकि इनमें अंडाशय या ओवरी नहीं होती तो फल नहीं बनते, और ओवरी नहीं होती फल नहीं बनेंगे, इसलिए इनको हम नग्न बीज वाले पादप कहते हैं जिम्नोस्पर्म्स को। पहला बिंदु याद रखना है। दूसरा बिंदु आपको जिम्नोस्पर्म्स में बिल्कुल यह भी संवहनीय पादप है, मतलब संवहनीय उत्तक या वैस्कुलर टिश्यूज तो इनमें भी मिलेगी आपको। तो ये वैस्कुलर plants हैं बिल्कुल, लेकिन इनमें भी जाइलम में वाहिकाएं नहीं है, वेसल्स नहीं है भाई, तो इनको भी हम ट्रैकियोफाइटा ही कहते हैं, इनको भी हम ट्रैकियोफाइटा कहते हैं। फिर फ्लोएम में भी इनमें कंपेनियन सेल्स नहीं होते, और फ्लोएम में कंपेनियन सेल्स नहीं होते, उसके स्थान पर, उसके स्थान पर इनमें कौन सी कोशिकाएं पाई जाती हैं, एल्ब्यूमिनस कोशिकाएं।
तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जिम्नोस्पर्म्स है तो संवहनीय पादप हैं, जाइलम में इनमें वाहिकाएं नहीं होती हैं, ट्रैकियोफाइटा कहलाएंगे, ट्रैकीड्स ही हैं। फ्लोएम में कंपेनियन सेल्स नहीं है, कंपेनियन सेल्स के स्थान पर इनमें एल्ब्यूमिनस कोशिकाएं पाई जाती हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, गोदारा जी बेटा इनमें एंड्रोशियम नहीं कहते हम, इनमें परागकण बनेंगे बेटा, इनमें परागकण जरूर बनेंगे जिम्नोस्पर्म्स में। फिर नेक्स्ट लक्षण आपको क्या ध्यान में रखना है भाई, जिम्नोस्पर्म्स की जो मेन प्लांट बॉडी है, हाँ जो जिम्नोस्पर्म, अब तो देखो मकान तो बीजाणुद्भिद बना चुका है, वो स्पोरोफाइट ही है, ठीक है ना, मेन स्पोरोफाइट इनकी प्लांट बॉडी है। और ये किसमें विभाजित है बच्चों, ये विभाजित है जड़, तने और पत्तियों में। ये रहे रूट्स, स्टेम और लीव्स, क्योंकि इन सब के अलग-अलग लक्षण हैं, इन सब के बहुत इंपॉर्टेंट लक्षण आपको ध्यान में रखने हैं भाई। इधर देखो कैसे, जड़ों के बारे में दो विशेष जड़ें याद रखनी है, एक तो कोरेलॉइड रूट्स, कोरेलॉइड रूट्स किसमें मिलेंगे, साइकस में, और दूसरा माइकोराइजल रूट्स, कवक मूल जिसे हम कहते हैं, माइकोराइजल रूट्स जो किसमें मिलेंगे, पाइनस में। कोरेलॉइड रूट्स आपको मालूम होगा बच्चों किसके साथ सहजीविता होती है, नील हरित शैवाल के साथ सहजीविता, और इसलिए ये नाइट्रोजन स्थिर करने में काम करते हैं, और इसमें कवक के साथ सहजीविता होती है। किसमें, किसके साथ, कवक के साथ। जरा आप चलो एक बार कमेंट चेक करता हूं आप लोगों के मैं। माइकोराइजा के अंदर पाइनस की जड़ें कवक के साथ सहजीविता दर्शाती है। कवक का वंश कौन सा होता है जरा बताना तो भाई, कवक किस वंश का होता है, क्योंकि वो एनसीईआरटी में दे रखा है, जरा बताएंगे कोई कवक किस वंश का होता है? कमेंट अब मैं आपके देख रहा हूं, कवक का वंश जरूर बताइएगा आप मुझे। क्या बात है प्रदीप जी, गोदारा जी, आस्था जी, बहुत बढ़िया भाई। अनामिका जी बिल्कुल सही, मेडिको जी बिल्कुल सही, श्रवण जी, अमन जी बिल्कुल सही, रजनीश जी सही, सुशीला जी बिल्कुल सही, माही जी शाबाश, बिल्कुल ग्लोमस। कवक किस वंश का होता है? ग्लोमस। फिर जड़ों में बच्चों आपको ध्यान में रखना है, जड़ें भी दो तरह की हो सकती हैं, तना भी या तो अनब्रांच्ड हो सकता है या ब्रांच्ड, शाखित या अशाखित। अशाखित किसमें मिलेगा आपको? साइकस में।
और और ब्रांच्ड आपको किसमें मिलेगा? पाइनस और सेड्रस में। सारे पॉइंट एनसीईआरटी में है, फ्लो चार्ट के माध्यम से आपको बता रहा हूं। आशीष जी ने पूछा है नर और मादा युग्मकोद्भिद किसमें स्वतंत्र नहीं होते? ब्रायोफाइट्स में स्वतंत्र होते हैं बेटा, टेरिडोफाइट्स में नहीं होते, और वो भी विषम बीजाणु टेरिडोफाइट्स में स्वतंत्र नहीं होते। ठीक है, जो सम बीजाणु टेरिडोफाइट्स हैं उसमें तो प्रोथैलस स्वतंत्र ही है। फिर पत्तियों में आपको ध्यान में रखना है बच्चों, पत्तियों में जो होता है वो मरुस्थलीय अनुकूलन पाया जाता है। पत्तियों में क्या पाया जाता है? मरुस्थलीय अनुकूलन। अब आप बोलोगे सर मरुस्थल में तो ये रहते ही नहीं है, जिम्नोस्पर्म का तो आवास ठंडे क्षेत्रों में होता है, ये तो ठंडे क्षेत्रों में रहते हैं, शीतोष्ण क्षेत्रों में रहते हैं। जब हम हिल स्टेशन पे घूमने जाते हैं सर, शिमला मनाली जाते हैं, हिमाचल जाते हैं, तो वहां पर तो हमको ऐसे जिम्नोस्पर्म्स की तो वृक्ष दिखते हैं, वो पाइनस के वृक्ष है, सारे जिम्नोस्पर्म्स हैं, ठंडे क्षेत्रों में है। लेकिन ठंडे क्षेत्रों में जल कम रहता है, तेज हवा होती है, तो वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करना पड़ता है। ट्रांसपीरेशन लॉस को कम करने के लिए उनकी पत्तियों में क्या होती है? नीडल आकार की, क्षेत्रफल घटाने वाली क्यूटिकल की मोटी परत होती है और संकन स्टोमेटा, धसे हुए रंध्र पाए जाते हैं। सारे पॉइंट एनसीईआरटी में है, मैंने लिख दिए। तो मरुस्थलीय अनुकूलन पत्तियों में मिलता है, वाष्पोत्सर्जन को कम करने के लिए, ट्रांसपीरेशन लॉस को कम करने के लिए, और उसको कम करने के लिए नीडल जैसे क्यूटिकल और धसे रंध्र पत्तियों में मिलते हैं। क्लियर बात है भाई। जिम्नोस्पर्म के ये सारे लक्षण हैं, हमने देख लिए हैं। अब जिम्नोस्पर्म में याद रखना बच्चों, बहुत छोटे पादप, घास जैसे पादप नहीं होते हैं, घास जैसे नहीं होते हैं, या तो झाड़ होती हैं या बड़े वृक्ष होते हैं। तो जिम्नोस्पर्म्स में भी याद रखना सेकेंडरी ग्रोथ होती है, द्वितीयक वृद्धि। सेकेंडरी ग्रोथ जिम्नोस्पर्म्स में होती है, क्योंकि इनमें या तो झाड़ मिलते हैं या मध्यम, मीडियम और लार्ज ट्रीज, बड़े बड़े वृक्ष। और सबसे बड़ा वृक्ष आपको पता ही है, सेकोया, रेडवुड ट्री होता है, तो वो आपके पास जिम्नोस्पर्म में ही मिलेगा। फिर बच्चों याद रखना, सारे के सारे जिम्नोस्पर्म्स विषम बीजाणुता दर्शाते हैं, हेटेरोस्पोरस। सारे के सारे जो अब बीज बन रहा है तो बीज बनेगा तो सारे के सारे जो जिम्नोस्पर्म्स हैं वो विषम बीजाणु भी होते हैं। सारे के सारे जिम्नोस्पर्म्स विषम बीजाणु होते हैं। अरे बहुत बहुत धन्यवाद भाई, चाय आपने इतना बोल दिया हमको, लग हम पी ली, हमने मान लिया।
अब नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट याद रखना है बच्चों, जिम्नोस्पर्म्स में सारे डाइशियस भी होते हैं। डाइशियस मतलब नर और मादा पादप अलग-अलग है। जिम्नोस्पर्म्स में नर और मादा पादप अलग-अलग होते हैं, लेकिन एक अपवाद है, एक एक्सेप्शन है जिसमें एक ही पादप पर नर और मादा लैंगिक अंग दोनों होते हैं, पाइनस। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, फिर वो पॉइंट भी मैं लिखा देता हूं यहां पर। ठीक है, तो स्क्रीनशॉट इसका आपने ले लिया होगा जिम्नोस्पर्म का। तो अब नेक्स्ट क्या क्या पॉइंट यहां पर जिम्नोस्पर्म्स के याद रखने हैं। तो पहला तो यहां पर मैंने आपको बता दिया कि सभी जिम्नोस्पर्म्स, सभी जिम्नोस्पर्म्स जो हैं वो डाइशियस होते हैं, नर और मादा अलग-अलग हैं, लेकिन एक अपवाद। अपवाद कौन होता है? पाइनस। पाइनस हमारे पास मोनोइशियस है, एक लिंगाश्रयी, नर और मादा एक ही पाए जाते हैं। अ, बेटा पीडब्ल्यू बड़ा लिविंग लिमुलस नहीं होता बेटा, लिमुलस को लिविंग फॉसिल कहते हैं। लिमुलस तो किंग क्रैब है, वो लिविंग फॉसिल है। लिविंग फॉसिल का मतलब है वो है तो जिंदा अभी, लेकिन उसमें एवोल्यूशन बंद हो गया है, तो उसमें नए कैरेक्टर्स नहीं आ रहे हैं, पुराने कैरेक्टर्स ही देखे जाते हैं। ठीक है बेटा, तो ये पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट आपको क्या याद रखना है जिम्नोस्पर्म्स में, जिम्नोस्पर्म्स में एंडोस्पर्म बनेगा बच्चों। एंडोस्पर्म बनता है मतलब भ्रूण पोष बनता है, लेकिन एंडोस्पर्म फर्टिलाइजेशन से पहले बन जाता है, एंडोस्पर्म निषेचन से पहले बन जाता है, फर्टिलाइजेशन से पहले बनता है, और निषेचन से पहले बनेगा भाई, इसलिए अगुणित होता है हैप्लॉइड, इसीलिए हैप्लॉइड होगा। इसका मतलब हम जब हम एंजियोस्पर्म्स पढ़ते हैं, आवृत बीजी पढ़ते हैं, तो एंजियोस्पर्म्स या आवृत बीजियों के अंदर एंडोस्पर्म निषेचन के बाद बनता है, फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है, त्रिगुणित होता है, ट्रिप्लॉइड। तो याद होगा ना ये तो एंजियोस्पर्म्स की जब हम बात करते हैं आवृत बीजियों में, तो उसमें तो थ्री एन होता है क्योंकि वो फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है। फिर नेक्स्ट लक्षण है बच्चों, जिम्नोस्पर्म्स में पला परागकण बनते हैं, पोलन ग्रेन बनते हैं, और परागकण आपको मालूम होना चाहिए क्या कहलाता है, नर युग्मकोद्भिद। ये तो मैंने आपको आवृत बीजियों में एंजियोस्पर्म में बता रखा है। परागकण क्या होता है, मेल गैमेटोफाइट। और इसमें जो परागण है यानी इनमें जो पॉलिनेशन होगा ना, वो पॉलिनेशन वायु के द्वारा होता है, और वायु के द्वारा परागण को हम क्या कहते हैं? एनीमोफिली। वायु के द्वारा जो परागण है उसे हम कहते हैं एनीमोफिली। और इसका सबसे इंपॉर्टेंट उदाहरण पाइनस होता है बच्चों। पाइनस के परागण को हम सल्फर वर्षा कहते हैं। सल्फर वर्षा क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके परागकण पीले रंग के होते हैं, पंख लगे होते हैं, तो जब वो हवा में फैलते हैं तो उसको सल्फर वर्षा के नाम से जाना जाता है। आ गई बात समझ में? तो जिम्नोस्पर्म्स में डाइशियस बता दिया मैंने आपको अपवाद, एंडोस्पर्म निषेचन से पहले आ, बनता है वो बता दिया। परागकण इनमें बनेंगे जिसको मेल गैमेटोफाइट कहेंगे, और इनमें परागण वायु के द्वारा या एनीमोफिली। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट, जिम्नोस्पर्म्स को फर्टिलाइजेशन के लिए पानी नहीं चाहिए, जिम्नोस्पर्म्स को निषेचन के लिए वाटर नहीं चाहिए भाई, ये इनको निषेचन के लिए जल की आवश्यकता नहीं होती। तो नर युग्मक मेल गैमीट्स को कौन पहुंचाता है? नर युग्मक को पोलन ट्यूब पहुंचाती है। इनमें पराग नलिका बनेगी भाई, इनमें निषेचन या फर्टिलाइजेशन के लिए जल की जरूरत नहीं होती है। आ गई बात सबको समझ में? अब उदाहरण देख ले जिम्नोस्पर्म्स के क्या-क्या ध्यान में रखने हैं। लक्षण हमने सारे देख लिए, भ्रूण पोष की बात कर ली, परागण की बात कर ली, परागकणों की बात कर ली। अब यहां पर जिम्नोस्पर्म्स में क्या-क्या उदाहरण याद रखने हैं देखो भाई। जिम्नोस्पर्म्स में आपको एक तो साइकस तो याद रखना ही है। साइकस में एक पॉइंट याद रखिएगा कि इसके नर युग्मक गतिशील होते हैं, मेल गैमीट्स मोटाइल होंगे। एक आप गिंको बाइलोबा याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका डायग्राम भी एनसीईआरटी में है बच्चों। साइकस का डायग्राम है, गिंको का है, पाइनस का है, इन तीनों के डायग्राम आपके एनसीईआरटी में दे रखे हैं, तीनों इंपॉर्टेंट हैं। गिंको बाइलोबा को भी अपन लिविंग फॉसिल कहते हैं, जीवित जीवाश्म। अभी इनको मैंने बताया था जीवित जीवाश्म का मतलब है, है तो जीवित लेकिन इसमें लक्षण पुराने देखे जाते हैं, इनमें जैव विकास बंद हो गया है, तो इसके भी नर युग्मक गतिशील होंगे, इसके भी मेल गैमीट गतिशील होते हैं। फिर पाइनस है, पाइनस की एक जाति होती है पाइनस जेरार्डियाना, उस पे आपको पता होगा चिलगोजा के बीज प्राप्त होते हैं, तो चिलगोजा के बीज पाइनस की जेरार्डियाना जाति से होते हैं। फिर आपके पास सबसे बड़ा जिम्नोस्पर्म सेकोया, ये तो याद रखना ही है, रेडवुड ट्री सबसे बड़ा जिम्नोस्पर्म, सबसे बड़ा वृक्ष किसका होता है? सेकोया या रेडवुड ट्री का है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सेकोया याद रखना है। उसके अलावा सेड्रस तो आपको ध्यान ही है, ये आप याद रखिएगा। तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं वो आपको जिम्नोस्पर्म्स के याद रखने हैं। ठीक है भाई, क्लियर बात, यहां तक क्लियर। जिम्नोस्पर्म के लक्षण, वैसे सबसे विकसित जिम्नोस्पर्म्स भी होते हैं, इफेड्रा, ग्नेटम, वेलविशिया, ये सबसे विकसित जिम्नोस्पर्म्स है जिनके जाइलम में वाहिकाएं होती हैं, बट वो एनसीईआरटी में नहीं दे रखा। सबसे बड़ा आदिल जी ये रहा बेटा सेकोया, सबसे बड़ा जिम्नोस्पर्म सेकोया होता है, सबसे छोटा जामिया पिग्मिया होता है बेटा जिम्नोस्पर्म। अब देख लो बच्चों, अब एक लास्ट में एनसीईआरटी में क्या पॉइंट दे रखे हैं वो बता रहा हूं। लास्ट में आप लोगों को तीन चक्र मालूम होने चाहिए जो एनसीईआरटी में दे रखा है, उसका एक साथ एग्जाम्पल हैप्लोन्टिक चक्र, डिप्लोन्टिक चक्र और हैप्लोडिप्लोन्टिक चक्र। ठीक है, तो अब आपको ध्यान रखना है इसमें, पहले तो उदाहरण याद रख लेना। हैप्लोन्टिक चक्र में अधिकांश शैवाल, तो अधिकांश यानी मोस्ट algae जो है उनका चक्र हैप्लोडिप्लोन्टिक, जो उनका हैप्लोन्टिक है। सिफोनोगेमी का मतलब बेटा जब निषेचन के लिए पराग नलिका चाहिए, जब पराग नलिका चाहिए होती है, पोलन ट्यूब के द्वारा निषेचन होता है ना, उसको सिफोनोगेमी कहते हैं बेटा। फिर डिप्लोन्टिक चक्र में आपको एग्जाम्पल्स क्या याद होने चाहिए भाई, जिम्नोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स और एक फ्यूकस, क्योंकि फ्यूकस आपको मालूम था डिप्लॉइड भूरी शैवाल थी, तो फ्यूकस के अंदर डिप्लोन्टिक चक्र होता है। और हैप्लोडिप्लोन्टिक चक्र में आपको एग्जाम्पल्स याद रखने हैं ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और केल्प्स, एक्टोकार्पस और पॉलीसाइफोनिया। ये उदाहरण आप याद रखना भाई, कौन कौन सी शैवाल, एग्जाम्पल पे जरूर प्रश्न आते हैं, ये क्लासिफिकेशन है, बिना उदाहरण के कोई सवाल बनता ही नहीं है, तो आपको ये जरूर याद रखने हैं हैप्लोन्टिक, हैप्लोडिप्लोन्टिक और डिप्लोन्टिक चक्र के एग्जाम्पल। ठीक है, डायग्राम तो आपको पता ही है हैप्लोन्टिक में क्या होगा, ये हैप्लोन्टिक में इस तरह से बीजाणुद्भिद तो बहुत छोटा होता है, बीजाणुद्भिद अवस्था में केवल युग्मनज बनेगा, जाइगोट, और मुख्य अवस्था किसकी होगी? युग्मकोद्भिद या गेमीटोफाइट की। तो जब प्रभावी अवस्था युग्मकोद्भिद की है और बेचारा युग्मनज ही बीजाणुद्भिद दर्शा रहा है तो आपके पास हैप्लॉन्टिक है। डिप्लॉन्टिक में उल्टा हो जाएगा, डिप्लॉन्टिक में बेचारा कौन बन जाएगा? गेमीटोफाइट। गेमीटोफाइट बेचारा हो गया युग्मकोद्भिद, उस एक से कुछ कोशिका से बना है, युग्मक निर्माण तक सीमित है। मुख्य प्रभावी अवस्था स्पोरोफाइट की, मुख्य प्रभावी अवस्था डोमिनेंट कौन सा होगा? स्पोरोफाइट। और हैप्लोडिप्लॉन्टिक में दोनों बहुकोशिकीय होते हैं, गेमीटोफाइट हो स्पोरोफाइट हो, दोनों आपके पास बहुकोशिकीय होंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है चक्र के तीनों के तीनों। हाँ बेटा, पाइनस उभयलिंगी बताया ना बेटा, पाइनस मोनोइशियस ही कहते हैं नवीन जी उसको, उसको मोनोइशियस के नाम से ही जानते हैं। ठीक है, क्लियर बात बच्चों, ये हमने पादप जगत पूरा वन शॉट कंप्लीट कर लिया भाई। आवृत बीजी एंजियोस्पर्म्स को अपन ने ट्वेल्थ में मैंने NCERT page by page series से बता रखा है, तो algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm हमने पूरा कंप्लीट कर लिया, उदाहरण समेत एनसीईआरटी के हर एक पॉइंट को हमने देख लिया है। ठीक है, तो अगर बढ़िया लगा हो सेशन, रिवीजन बढ़िया हुआ हो, NCERT line to line cover हो गई हो, तो जरूर इसे लाइक कर दीजिएगा इस सेशन को, जरूर कमेंट करके बताइएगा कैसा रहा, और दोस्तों के मध्य जरूर शेयर कीजिएगा। ठीक है बच्चों, अब अगले हफ्ते आप लोगों से मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।